हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? Good morning everyone, good morning. चलिए स्टूडेंट्स आ जाइए फटाफट चलिए। तो आज हम डिस्कस करेंगे टॉप 75 MCQs on the NHPC exam. तो देखिए स्टूडेंट्स, आपको पता है कि NHPC का एग्जाम पहले कैंसिल हो गया था, काफी उसके ऊपर कंट्रोवर्सी हुई थी कि क्यों कैंसिल कर दिया एग्जाम, हमारा रिफंड कब तक आएगा, blah blah blah, right. Now students, आपको पता है कि दोबारा NHPC ने अपनी नोटिफिकेशन निकाली है जूनियर इंजीनियर को लेकर के, और काफी अच्छी खासी वैकेंसीज हैं, because आज की डेट में अगर 10 वैकेंसी भी आती है तो उसको भी अच्छा ही बोलते हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स अच्छी खासी वैकेंसीज हैं NHPC के इसमें, तो अगर आपका सिलेक्शन इसमें होता है तो बहुत ही अच्छा फ्यूचर ऑप्शन है, बहुत ही अच्छा करियर ऑप्शन है आपके लिए। Now students, उसी के मद्देनजर रखते हुए आज मैं जो है सॉल्व करूंगा अप्रोक्सीमेटली 75 क्वेश्चंस। ट्राई करेंगे 75 करें, अदरवाइज 60 तो कर ही देंगे, ठीक है। हम लोग 75 क्वेश्चंस को जो है स्टूडेंट सॉल्व करेंगे और let us सी कि आपकी परफॉर्मेंस कैसी रहती है। इस मॉक टेस्ट को देने से पहले स्टूडेंट्स आप एक रफ नोटबुक ले लेना। रफ नोटबुक के ऊपर क्वेश्चन नंबर 1 आंसर क्या है, क्वेश्चन नंबर 2 आंसर क्या है, और लास्ट में आप मैच करना। और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा अगर इस मॉक टेस्ट में अगर आपके इतने क्वेश्चंस आते हैं तो समझ जाना कि आपकी तैयारी ठीक-ठाक चल रही है। ये जो मॉक टेस्ट है उनके लिए ज्यादा बेनिफिशियल रहने वाला है जिन्होंने ऑलरेडी NHPC एग्जाम या किसी और जेई एग्जाम की तैयारी करी है। अगर आप ऑलरेडी तैयारी कर रहे हो किसी एग्जाम की तो आपके लिए काफी बेनिफिशियल रहेगा। अगर आप जस्ट तैयारी स्टार्ट कर रहे हो तो आपको क्वेश्चंस का टाइप पता चल जाएगा, किस टाइप के क्वेश्चंस NHPC के जेई एग्जाम में आ सकते हैं। मैक्सिमम थ्योरेटिकल क्वेश्चंस आएंगे, that is guaranteed. Numerical हो सकता है दो चार न्यूमेरिकल्स हो, लेकिन मैक्सिमम थ्योरेटिकल क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे NHPC के जेई के एग्जाम में, ठीक है। So without wasting any time student start करते हैं। स्टार्ट uh, करने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको और बता देता हूं स्टूडेंट्स, अगर आपका टारगेट है किसी भी स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट के जेई एग्जाम को क्रैक करने का, तो उसके लिए हमने बैच लॉन्च किया है सिविल असिस्टेंट इंजीनियर ए के एग्जाम के लिए, civil assistant engineer live coaching batch number 3। तो इस बैच में आप एनरोल करा सकते हैं स्टूडेंट्स, बहुत ही अमेजिंग बैच है। इस बैच में एनरोल करने के लिए अगेन ये पेड कोर्स है आपका, लेकिन आप ये कूपन कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं Varun and capital of K, आपको 20% का फ्लैट डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। एंड मैं बात करता जेई एग्जाम की, अगर आपको किसी भी स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट के जेई एग्जाम की तैयारी करनी है उसके लिए भी हमने बैच लॉन्च किया है, civil junior engineer live coaching batch number 3। इस बैच में आप एनरोल करा सकते हैं and you will be getting all the benefits of this particular batch. Again it is a paid course, लेकिन आप ये कूपन कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं Varun and capital of K, और आपको 20% का फ्लैट डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। ऑल्सो स्टूडेंट्स, अगर आप चाहें तो आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, at the rate of Varun sir underscore Testbook. इस टेलीग्राम ग्रुप के बहुत सारे benefits हैं, आपको पीडीएफ फाइल्स मिल जाएंगी, आपको वीकली ग्रुप डिस्कशंस आप कर सकते हैं, कोई क्वेश्चन आप मेरे से पूछ सकते हैं ग्रुप में, राइट। अगर बीच बीच में बहुत सारे क्विज कॉम्पिटिशन्स में डालता रहता हूं तो उनमें भी आप जो है उनको अटेंड कर सकते हैं।
Also students, like, share and subscribe, that is the only motivation that we get from your side. अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा आएगा तो फ्यूचर में आपके लिए मैं ज्यादा लेक्चर्स लेकर के आता रहूंगा। And this is the Testbook pass students. किसी भी एग्जाम को देने से पहले आपको उसके मॉक टेस्ट देना बहुत जरूरी है। मॉक टेस्ट से आपको अपने प्रिपरेशन के लेवल के बारे में पता चलता है। अब क्वेश्चन ये है कि सर मॉक टेस्ट कहां से दें? मॉक टेस्ट हमेशा वहां से दीजिए जिस पर्टिकुलर पोर्टल पे या जिस पर्टिकुलर साइट पे आपको मोस्ट ऑथेंटिक और एकदम टू द पॉइंट क्वेश्चंस मिलेंगे एग्जाम प्रिपरेशन को लेकर के। उसी के लिए स्टूडेंट्स आप टेस्ट बुक पास ले सकते हो। अप्रोक्सीमेटली पांच सौ रुपए का होता है, एक साल के लिए वैलिड होता है। इस टेस्ट बुक पास को लेकर आप जितने चाहो उतने मॉक टेस्ट दे सकते हो किसी भी एग्जाम के टेस्ट बुक की साइट से जाकर के। Again in this pass also you can use the coupon code V A K pass, तो आपको इस पे थर्टी परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट आपको इस वाले पास पे भी मिल जाएगा। चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं without wasting any time. Yes, मैं बहुत बढ़िया, good morning everyone, good morning. चलिए स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट। तो पहला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे, ध्यान से देखिएगा। The first question is question number one, ध्यान से पढ़िए। Part of brick which has half header face and half stretcher face is known as what? देखिए मान लो कि ये आपके पास एक ईंट है, ईंट मतलब ब्रिक, इंग्लिश में ब्रिक है ना, हिंदी में ईंट। ये मान लो कि आपके पास एक ईंट है, इस ब्रिक का, इस ब्रिक को क्या बोलेंगे अगर इस ब्रिक में आधा हेडर और आधा स्ट्रेचर पोर्शन, मतलब अगर मैं इसको ऐसे काट दूं ब्रिक को तो बाकी जो पोर्शन बचेगा आपके पास, ये वाला जो पोर्शन बचेगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं? कौन बताएगा मुझे इसका जवाब? ट्राई कीजिए स्टूडेंट, बहुत ही simple question, anyone try to give me the answer, anyone बताइए स्टूडेंट्स क्या होगा इसका आंसर, ट्राई कीजिए। अगर मैं हाफ हेडर फेस करूं, हाफ स्ट्रेचर फेस करूं, तो बाकी जो बचा हुआ पोर्शन है उसको मैं क्या बोलूंगा? Anyone who will give me the answer, try कीजिए। तुक्का मारिए, doesn't matter students, even you can use flukes, doesn't matter. Okay, Yogendra ji बोल रहे हैं बी किंग क्लोजर, विक्रम सिंगला बोल रहे हैं सी क्वीन क्लोजर, और कोई, और कोई स्टूडेंट ट्राई कीजिए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, again it is an easy question, फिर मैं आपको इसका आंसर बताऊं। ट्राई कीजिए स्टूडेंट्स एवरीवन। किंग क्लोजर बिल्कुल सही, option number B is the correct answer student. इसको हम लोग बोलते हैं king closer, that is called as the king closer. Queen closer दो तरह का होता है, एक तो हाफ क्वीन क्लोजर होता है, क्वार्टर क्वीन क्लोजर होता है। हाफ क्वीन क्लोजर क्या होता है कि ये आपके पास ब्रिक है, ब्रिक को आपने ऐसे आधा काट दिया इस टाइप से, राइट। ये ऐसे ब्रिक थी आपके पास तो आपने इसको आधा काट दिया इस ब्रिक को, तो ये आपका बन जाएगा हाफ क्वीन क्लोजर। ये आपने आधी ब्रिक ले ली इसमें, ये वाली ब्रिक ले ली आपने। एक होता है quarter queen closer. Quarter queen closer में क्या होता है कि मान लो कि ये आपके पास जो है ब्रिक है, somewhat like this, this is the brick, और आपने इसका एक क्वार्टर पोर्शन आपने ले लिया इसका, वो वाला, वो वाला पोर्शन आपने इसका काट लिया, तो वो है आपका क्वार्टर क्वीन क्लोजर, ठीक है। तो क्वीन क्लोजर नहीं है, that is a king closer. काफी बच्चे इसमें क्वीन क्लोजर बोल रहे थे। Option number two is the correct answer, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही स्टूडेंट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं जरा। Now नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे स्क्रीन पे, question number two, the slump test for finding out the workability in concrete, workability in concrete, the maximum size of aggregate should not exceed what. जब आप स्लम्प टेस्ट करते हो, स्लम्प टेस्ट का क्यों क्या काम है, वर्केबिलिटी निकालने के लिए, तो उस टाइम पे जो मैक्सिमम साइज है एग्रीगेट का वो कितना होना चाहिए, कौन बताएगा स्टूडेंट? ट्राई कीजिए एवरीवन, ट्राई कीजिए स्टूडेंट, ट्राई कीजिए एवरीवन। ये I S double one double nine में दिया भी हुआ है इसके बारे में, ट्राई कीजिए। अभिषेक बोल रहे हैं कि बी, और कोई बी, बिट्टू भी बी बोल रहे हैं, कुमार अभिषेक बी बोल रहे हैं, बिट्टू बी बोल रहे हैं, आशीष जो है सी बोल रहे हैं, आ, वन बोल रहे हैं, कुछ बी बोल बी बोल रहे हैं, ओके बी बोल रहे हैं, बी। देखिए स्टूडेंट मैक्सिमम बच्चे बी बोल रहे हैं, बिल्कुल सही स्टूडेंट्स। एक्चुअल में एक है आपका I S right double one double nine nineteen fifty nine, इस आईएस कोड में दिया हुआ है कि जब आप स्लम्प टेस्ट करते हो, स्लम्प टेस्ट का मेन पर्पस क्या है, वर्केबिलिटी निकालने के लिए, ठीक है। नाउ स्टूडेंट्स उस टाइम पे जो मैक्सिमम एग्रीगेट का साइज है वो 38 mm से ज्यादा कभी भी नहीं होना चाहिए, it should always be less than 38 mm। Option number two is the correct answer, ठीक है। इसके अलावा आपको स्लम्प टेस्ट की बहुत सारी वैल्यूज जो होती हैं स्लम्प टेस्ट की, वो भी आपको याद रखनी होती है स्टूडेंट्स। अगर मैं बोलूं तो यहाँ पे मैं ग्राफ बनाता हूं कंसिस्टेंसी का, कंसिस्टेंसी का, और यहां पे मैं बात करता हूं स्लम्प की। तो स्टूडेंट्स एक आपकी होती है कंसिस्टेंसी में very dry consistency, very dry, तो वेरी ड्राई का जो स्लम्प होता है वो जीरो से लेकर के 25 mm होता है, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देता हूं mm, चलो इसमें mm लिख देता हूं, mm होता है। इसके बाद है स्टूडेंट्स आपके पास ड्राई, तो ड्राई का जो स्लम्प है आपके पास वो 25 से लेकर के 50 है। ये अगेन ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, तो अगेन याद रखिएगा, ठीक है। आपका वेरी ड्राई का जीरो से 25 है, ड्राई का 25 से 50 आपका। इसके बाद आता है प्लास्टिक, प्लास्टिक का होता है 50 से 100, 50 से 100 आपका स्लम्प होता है। इसके बाद एक आपका आता है सेमी फ्लूइड, सेमी फ्लूइड का आपका होता है सेमी फ्लूइड 100 से लेकर के 175 mm, ठीक है। तो ये भी आप याद रखिएगा, ये टेबल भी कई बार ए के एग्जाम में पूछी जा चुकी है, ए और जे के एग्जाम में भी, तो माइट बी पॉसिबल कि आपके NHPC JE में पूछ लो उठा करके कुछ भी इसमें से, that the consistency for the slump for the dry consistency cement concrete is what. तो आप बताने दो कि भाई ड्राई की बात होगी तो 25 से 50 mm इसका होगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, Question number three, gypsum is added to cement in small quantity. हम लोग सीमेंट में जिप्सम क्यों ऐड करते हैं? Number one, control initial setting time, control final setting time, give colour to cement या मेक सीमेंट हाइड्रोफोबिक। कौन मुझे जवाब देगा इसका? ट्राई कीजिए स्टूडेंट, इजी क्वेश्चन है, ट्राई कीजिएगा। सर एक क्लास यूपीपीसीएल जेई सिविल का भी ले लीजिए, ठीक है सूर्य प्रकाश जी। एक्चुअल में मेरे साथ इशू थोड़ा टाइम का चल रहा है ना, टाइम थोड़ा इशू चल रहा है, अदरवाइज मैं ले लूंगा। आपका मैंने कमेंट जो है नोट कर लिया, ठीक है। एंड जो भी लेक्चर को देख रहे हैं स्टूडेंट्स, आपको वन परसेंट भी अगर समझ में आ रहा है एक बार फटाफट लाइक कर दीजिए। आशीष बोल रहे हैं ए, अनिल ए बोल रहे हैं, कुछ लोग बी बोल रहे हैं, बिट्टू ए बोल रहे हैं, आशीष सिंह भी ए बोल रहे हैं, काफी बच्चे ए बोल रहे हैं। और कोई स्टूडेंट ट्राई कीजिए।
ए, बिल्कुल सही स्टूडेंट, बिल्कुल सही। एक्चुअल में जो जिप्सम है स्टूडेंट्स, ये एक तरह से आपका रिटार्डर का काम करता है। तो रिटार्डर का काम क्या होता है स्टूडेंट्स, ये आपका इनिशियल सेटिंग टाइम को जो है कंट्रोल करता है, तो या इंक्रीज करता है इनिशियल सेटिंग टाइम को। तो option number 1 is the correct answer, gypsum as it acts as a retarder. तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जिप्सम जो है आपका ये एज अ रिटार्डर की तरह काम करता है। तो बेसिकली आपके इनिशियल सेटिंग टाइम को क्या करता है, इंक्रीज कर देता है, ठीक है। Option number 1 is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास question number 4, the moisture content of timber used in building frames can be what. देखिए स्टूडेंट्स, ये टिम्बर के ऊपर ना हमेशा मॉइस्चर कंटेंट को लेकर के, टिम्बर के स्ट्रक्चर को लेकर के, ये हार्टवुड क्या होती है, पिथ क्या होता है, सैपवुड क्या होती है, यहां से मैक्सिमम क्वेश्चंस पूछता है। कभी कभी एएससीयू ट्रीटमेंट के ऊपर भी क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है। तो इसका मुझे आंसर दीजिए, ये क्वेश्चन मॉइस्चर कंटेंट के ऊपर है। Moisture content of timber used in building frame can be what, बताइए इसका आंसर क्या होगा। ट्राई कीजिए स्टूडेंट्स एवरीवन, इजी क्वेश्चन है। मैक्सिमम क्वेश्चन टिम्बर में यहीं से बनते हैं, या तो टिम्बर के स्ट्रक्चर के बारे में पूछ लेगा, टिम्बर को काटोगे तो लॉन्गिट्यूडनल ग्रेन, आपका लेटरल ग्रेन्स वगैरह इनके बारे में पूछ लेगा, है ना। बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। <clears throat> बी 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 अक्षय राणा बोल रहे हैं 15%, हैदर अली बोल रहे हैं इतना, और कोई, और कोई ट्राई कीजिए स्टूडेंट्स। बी बी, देखिए बड़ा सिंपल है एक्चुअल में स्टूडेंट्स, आपके पास एक I S 267 है शायद, राइट, कंफर्म नहीं, इसको नोट मत करना, 267 ही है जहां तक मेरे को याद है। उसमें यह दिया हुआ है कि आपका जो मॉइस्चर कंटेंट है टिम्बर के अंदर वो आपका 8 से लेकर के 16% के बीच में होना चाहिए, लेकिन यहां पे तो 16% नहीं दिया हुआ, यहां पे 12% दिया हुआ है और 8 दिया हुआ है, तो option number 2 is the correct answer. बाकी होता एक्चुअल में 8 से 16% है एज पर द IS 267, 267 ही है जहां तक मुझे लग रहा है, 267 या 287 दोनों में से कोई एक है, 267 है या फिर 287, दोनों में से कोई एक है। खैर ये इंपॉर्टेंट नहीं है आपके एग्जाम के लिए कौन से आईएस कोड में दिया है, बट हाँ दोनों में से किसी एक आईएस कोड में 287 है शायद, ठीक है ना, 8 से 16% के बीच में दिया हुआ है, तो option number 2 is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, question number 5, dash is a type of lime obtained by calcination of limestone and consist of 95% और more CaO and less than 5% impurities. ये रिगार्डिंग लाइम, अगर आप मेरी यूट्यूब पे क्लासेस देखते हो पहले से तो मैंने आपको सब लाइम के बारे में बता रखा है। कंकर लाइम क्या होता है, हाइड्रोलिक लाइम क्या होता है, पुअर लाइम क्या होता है, फैट लाइम क्या होता है, कितना परसेंटेज इसमें लाइम होता है, मैंने आपको सब बता रखा है। बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए, इजी क्वेश्चन है।
हाँ 287 है बिट्टू, है ना, मुझे भी 287 ही लग रहा है, हाँ 287 है। हम्म सर एग्जाम कब होगा, कुछ आइडिया? देखिए हितेश जी मैं कुछ नहीं बोल सकता एग्जाम के बारे में, लेकिन हाँ अगर दोबारा नोटिफिकेशन आई है NHPC की तो गारंटी की एग्जाम होगा, अगर एग्जाम नहीं होना तो, तो फिर तो आती नहीं नोटिफिकेशन, है ना। आगे कोई पुअर लाइम बोल रहे हैं, हाँ 287 है ना, हाँ वही था, कंफ्यूजन है, 267 था कि 287 था, ऐसे कंफ्यूजन था, ठीक है 287 होगा। हाँ बताइए इसका आंसर क्या होगा? हाँ 21 फरवरी से है, प्रीवियस ईयर करा दीजिए, ठीक है। मैंने आपका जो है अविनाश जी, मैंने आपका कमेंट जो है नोट कर लिया। ओके आशीष बोल रहे हैं कि नहीं पता, कोई डी बोल रहा है, कोई सी बोल रहा है। देखिए बड़ा सिंपल है स्टूडेंट्स, ये जो आपका फैट लाइम है ना, ये जितनी भी प्रॉपर्टीज यहां पे दी है, it is a type of lime obtained by calcination of limestone consist of 95% और more calcium oxide and less than 5% impurities. ये होता है आपका fat lime, right, that is the property of the fat lime. इसकी प्योरिटी 95% के आसपास होती है स्टूडेंट्स, राइट। इसके अलावा इसकी ना वॉल्यूम एक्सपेंशन भी बहुत ज्यादा होती है। जब आप इसमें पानी वगैरह ऐड करते हो फैट लाइम में, तो इसकी जो वॉल्यूम होती है 2 से 2.5% इंक्रीज भी हो जाती है। ये भी इसकी एक प्रॉपर्टी है। इसमें वॉल्यूम एक्सपेंशन बहुत ज्यादा होता है फैट लाइम के अंदर। इसकी जो वॉल्यूम है आपकी 2 से लेकर के 2.5% एक्स्ट्रा इंक्रीज हो जाती है पानी को ऐड करने के बाद, जिसको हम स्लेकिंग भी बोलते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number 6, solidification of molten magma at the surface of the earth results in the formation of what? देखो सरफेस ऑफ अर्थ की बात कर रहा है, राइट। जब सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर मोल्टन मैग्मा जब सॉलिडिफाई होता है तो किस टाइप की रॉक्स आपको देखने को मिलती हैं, बताइए इसका आंसर क्या होगा। ट्राई कीजिए एवरीवन, बहुत ईजी क्वेश्चन है। हम्म, इसका बताइए, इसका बताइए, ट्राई कीजिए स्टूडेंट्स एवरीवन, इजी क्वेश्चन है। ओके बी बोल रहे हैं, बी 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 बी। और जो भी लेक्चर को देख रहा है स्टूडेंट्स, अगर आपको 1% भी समझ में आ रहा है ना तो फटाफट लाइक कर दीजिए। मेटामॉर्फिक, ओके मेटामॉर्फिक बोल रहे हैं कुछ बच्चे, कुछ बेसाल्ट बोल रहे हैं, कुछ traps, basalt and traps B बोल रहे हैं। बताइए, बड़ा, बड़ा इजी क्वेश्चन है स्टूडेंट्स। देखिए आपके पास जो इग्नियस रॉक्स है वो भी कई तरह की होती है, आपके पास इंट्रूसिव होती है, आपके पास एक्सट्रूसिव होती है, राइट। सेडिमेंट्री रॉक्स हैं आपके पास, आपके पास जो है मेटामॉर्फिक रॉक्स हैं स्टूडेंट्स आपके पास। तो जो सरफेस के ऊपर होती है स्टूडेंट्स, आपके जो क्रस्ट के ऊपर होती है वो आपकी होती है एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक। और एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक का जो एग्जाम्पल है वो है आपका बेसाल्ट एंड ट्रैप्स, ठीक है। तो आपके पास जो इग्नियस रॉक्स होती हैं, इग्नियस, because जो सॉलिडिफिकेशन ऑफ मोल्टन मैग्मा से बनती है इग्नियस होती है, राइट। इग्नियस में भी दो टाइप की होती है, एक आपकी इंट्रूसिव होती है आपके पास और एक आपके पास एक्सट्रूसिव होती है आपके पास। एक्सट्रूसिव वो होती है जो सरफेस के ऊपर आकर के या क्रस्ट के ऊपर आकर के जो बनती है। इसके एग्जाम्पल क्या क्या है आपका, बेसाल्ट इसका एग्जाम्पल है आपका, ट्रैप्स इसका एग्जाम्पल है आपका, ठीक है ना। तो ये जो आपकी बात कर रहे हैं तो basalt and traps option number 2 की बात हो रही है, option number 2 is the correct answer. Question number 7, The length, width and depth of an excavated earthwork are 6 meter, 0.8 meter and 0.9 meter. Calculate the total amount required for excavation if the rate of excavation per cubic meter is rupees 300. So rupees 300 एक मीटर क्यूब खोदने के लिए इतना लगता है। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि इतने बड़े गड्ढे को खोदने में कितना पैसा लगेगा। ये तो एकदम बच्चों वाला सवाल हो गया स्टूडेंट्स। अगर आपने civil engineering नहीं भी करी है तब भी आप इसका जवाब दे सकते हो, फिर भी ट्राई कीजिए इसका आंसर क्या होगा। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है, ट्राई कीजिए students. Everyone, everyone who is watching the lecture, और जिन्होंने पढ़ा हुआ है उन्हीं का रिवीजन होगा, जो अभी जस्ट पढ़ना स्टार्ट करो उनको समझ में नहीं आएगा बेसाल्ट क्या होता है, ट्रैप क्या होता है। ये मॉक टेस्ट कराने का मतलब यही होता है कि आपने ऑलरेडी पहले पढ़ा हुआ है और आपका रिवाइज हो रहा है, आपका रिवीजन हो रहा है, ठीक है ना। सर डिग्री वाले अप्लाई नहीं कर सकते, डिप्लोमा उसमें कंपलसरी मांगा हुआ है, डिप्लोमा प्लस डिग्री है तो कर सकते हो, लेकिन अगर डिप्लोमा नहीं है तो आप डिग्री वाले अप्लाई नहीं कर सकते। बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। सेवंथ का बी बोल रहे हैं, सेवंथ का बी, और कोई? बड़ा सिंपल है स्टूडेंट्स, वॉल्यूम निकालो उसको फिर 300 से मल्टीप्लाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। इस इस क्वेश्चन में बस एक ही प्रॉब्लम हो सकती है, कैलकुलेशन प्रॉब्लम। अगर आपने कैलकुलेशन में गड़बड़ कर दी तब आपका शायद गलत हो सकता है, अदरवाइज इस क्वेश्चन के गलत होने के कोई चांस नहीं है, ठीक है। तो पहले काम कीजिए, वॉल्यूम निकाल लीजिए आप। तो आपको गड्ढा दिया हुआ है, गड्ढे के डायमेंशन आपको दिए, तो वॉल्यूम क्या होगा, six into zero point eight into zero point nine, तो नौ अट्ठी बहत्तर, बहत्तर छह कितना हो जाएगा आपका, चार बत्तीस, बत्तीस और चार, तो चार सौ बत्तीस मतलब four point three two. So four point three two metre cube आपके पास आ गया वॉल्यूम। नाउ अगर आपको रेट निकालना है या आपको अमाउंट निकालना है तो एक मीटर क्यूब का तीन सौ रुपए है, तो 4.32 का कितना होगा, 4.32 इंटू तीन सौ, तो ये 100 से ये 432 हो गया, तो 432 इंटू थ्री हो जाएगा, तीन दूनी छह, तीन तीन नौ, चार तीन बारह, तो 1296 बोले तो option number two is the correct answer. I hope students आपको समझ में आएगा, विदाउट कैलकुलेटर भी आपको सॉल्व कर सकते हो, लेकिन कैलकुलेशन गलती मत कर देना। Question number eight, security deposit is what. ये सिक्योरिटी डिपॉजिट क्या होती है? जब आप टेंडर वगैरह फाइल करते हो तो वहां पे जब कॉन्ट्रैक्टर्स हैं वो सिक्योरिटी डिपॉजिट करते हैं। Number one, deposited at the time of filling the tender, deposited by the contractor whose tender is accepted, deposited at the time of opening the tenders, या डिपॉजिटेड फॉर फेयर कंपटीशन। बहुत ही अच्छा सवाल है और बहुत ही कंफ्यूजिंग सवाल भी है। बताइए इसका आंसर क्या होगा। एक ईएमडी होता है, एक आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट होता है, दोनों में बहुत ही कंफ्यूजन होती है कि ईएमडी और सिक्योरिटी क्या होता है। देखिए स्टूडेंट्स, ईएमडी आपका होता है अर्नेस्ट मनी डिमांड, राइट। वो आप तब सबमिट करते हो जब आप टेंडर फाइल कर रहे हो। मान लो कि लेट अस से किसी सीपी, आप मान लो कि कॉन्ट्रैक्टर हो, सीपीडब्ल्यूडी ने मान लो कि कोई टेंडर निकाला कि आपको एक सड़क बनानी है, नाली बनानी है, तो आप वहां पे बिडिंग करोगे अपनी, राइट, कि मैं इतने में बना दूंगा, मैं इतने में कर दूंगा। उस टाइम पे आपको ईएमडी देना होता है, राइट।
इसके बाद जब आपका टेंडर एक्सेप्ट हो जाता है, मान लो कि आपका एल वन बिडर हो, एल वन मतलब जो लोएस्ट बिडर होता है, आप एल वन बिडर हो, तो एल वन बिडर और टेक्निकली भी आप जो है प्रॉपर साउंड आप बिडर हो, उसके बाद स्टूडेंट्स आपको जो है सिक्योरिटी डिपॉजिट देना पड़ता है। कभी-कभी एग्जाम में ये पूछ लेता है कि सिक्योरिटी डिपॉजिट कितना होता है, तो दस परसेंट के आसपास मान के चलते हैं कि जो भी आपका टेंडर्ड अमाउंट होगा उसका दस परसेंट आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट आपका होता है, ठीक है। तो सिक्योरिटी डिपॉजिट कब दोगे? जब आपका टेंडर एक्सेप्ट हो गया है। क्यों देना पड़ता है? मान लो कि कल को आप मना कर दो कि नहीं सर मैं तो ये काम नहीं करूंगा, तो भाई गवर्नमेंट को तो लॉस हो जाएगा ना, उतना इतना टाइम वेस्ट किया है, एक महीने में टेंडर निकालने में लगते हैं, फिर एक महीना उसको टेंडर को रिक्रूट, रिक्रूट या स्क्रूटनी करने में लगता है, तो गवर्नमेंट को तो लॉस हो जाएगा इतना सारा, तो इसलिए वो आपसे दस परसेंट का सिक्योरिटी लेती है। या क्या पता आप टाइम पे काम खत्म ना कर पाओ, वो भी हो सकता है, तो इसलिए आपसे दस परसेंट का सिक्योरिटी लिया जाता है, राइट। सिक्योरिटी कितना होता है आपका? दस परसेंट, टेन परसेंट का। तो कब लेते हो आप? हुज टेंडर इज एक्सेप्टेड, उसी कॉन्ट्रैक्टर से लिया जाएगा जिसका टेंडर एक्सेप्ट हो जाएगा। और इनिशियली जब आपने एनआईटी फ्लोट किया है, एनआईटी का फुल फॉर्म होता है नोटिस इनवाइटिंग टेंडर, जब आपने एनआईटी फ्लोट किया तो जितने भी कॉन्ट्रैक्टर अप्लाई करेंगे, मान लो कि दस कॉन्ट्रैक्टर ने अप्लाई किया, हर एक कॉन्ट्रैक्टर ईएमडी देगा, ईएमडी भी पांच से आठ परसेंट के आसपास होता है, ईएमडी देगा, अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट, ईएमडी, ठीक है। चलिए option number two is the correct answer. आगे बढ़ते हैं जरा, अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट्स आपके स्क्रीन पे, question number nine. A straight bar which is fixed at the end A and B and having the elastic modulus E and cross section area A is subjected to a load of this much. The reactions at the end are. आपको ये बताना है कि एंड पे रिएक्शंस कितना लगेगा। मान लो कि ये रिएक्शन एट ए है आपका और ये आपका रिएक्शन एट बी है, ये रिएक्शन एट ए और रिएक्शन एट बी कितना होगा, ये क्या लगेगा। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है स्टूडेंट्स। अब आप बोलोगे सर इसको कैसे सॉल्व करें, थोड़ा दिमाग लगाना। देखो दीवार के बीच में आपने एक उसको फिक्स कर दिया है, दीवार के बीच में। अगर रिजिड दीवार के बीच में कोई मटेरियल फिक्स है, कितना भी फोर्स लगा लो <coughs> उसमें डिफॉर्मेशन जीरो होगी। दीवार को फाड़ के तो मटेरियल बाहर नहीं निकलेगा ना, राइट। अगर वो निकलेगा फाड़ के बाहर तो लिखा होता that the, the wall will be broken and it will go out, ऐसे कुछ लिखा नहीं है। तो दो फिक्स्ड सपोर्ट के बीच में अगर कोई मटेरियल है उसकी टोटल डिफॉर्मेशन जीरो होगी, the total deformation will be equal to zero. अब आप अपना दिमाग लगाइए इसको मैं कैसे सॉल्व करूं, ट्राई कीजिए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। अब अपना दिमाग लगाइए, टोटल डिफॉर्मेशन जीरो है और डिफॉर्मेशन कैसे निकालते हो, पी एल अपॉन ई, अगर आपको याद हो तो स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में जब आप डिफॉर्मेशन निकालते हो उसका फॉर्मूला है P into L upon E into A, तो वहां से आप इसका आंसर निकाल सकते हैं स्टूडेंट्स। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ट्राई कीजिएगा इसका आंसर क्या होगा। एवरीवन माइट बी पॉसिबल आपको एक दो मिनट लगे, लेकिन कर सकते हो उसको, इजी क्वेश्चन है।
ओके, नाइन्थ का डी बोल रहे हैं अनिल कुमार जी, और कोई? क्या बात है अनिल। आशीष बी बोल रहे हैं, अच्छा इसको दूसरे का बी था, इसका बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। जो भी लेक्चर को देख रहा है स्टूडेंट्स, अगर आपको वन परसेंट भी समझ में आ रहा है फटाफट लाइक कर दीजिए, आपका रिस्पॉन्स बहुत मैटर करता है हम लोग के लिए। नाइन्थ का ए बोल रहे हैं लवकुश ओझा जी बोल रहे हैं नाइन्थ का। चलो एक काम करता हूं, मैं सॉल्व करता हूं इसको, नहीं तो आप लोग बहुत टाइम लगाओगे इसमें, मैं सॉल्व करता हूं। देखिए स्टूडेंट्स, तो आपको पता है कि जो डिफॉर्मेशन होगा किसमें, एसी बार में, और जो डिफॉर्मेशन होगा सीबी बार में वो बराबर होगा, तभी तो टोटल डिफॉर्मेशन जीरो होगा आपका, राइट? बिकॉज एक में एलोंगेशन होगा, आप लोड ऐसे लगा रहे हो तो इस ये तो खींचेगा बार और ये बार में कॉन्ट्रैक्शन होगा इस वाले बार में, ठीक है। तो आपको पता है, मान लो कि रिएक्शन ए है आपका, तो reaction at A into length upon E A, P L upon E A, it should be equal to reaction at B into L, L कितना है इसका two L upon E into A. अब ई ए दोनों का बराबर है जहां तक मुझे लग रहा है ना, कुछ दिया नहीं है ना, हाँ तो क्रॉस सेक्शन एरिया बराबर, तो ई भी बराबर है आपका, ई ए ई ए कैंसिल हो गया, एल एल कैंसिल हो गया, तो आर ए जो होगा वो two times of R B होगा। एक इक्वेशन तो मेरे पास ये बन गई, और दूसरी इक्वेशन क्या होगी, आप बोलोगे सर दूसरी इक्वेशन हो जाएगी R A plus R B जो होगा, अगर मैं समेशन ऑफ हॉरिजॉन्टल फोर्स को जीरो पुट कर दूं, ये पी के बराबर होगा, ठीक है। तो एक काम करो यहां पे पुट कर दो, तो two times of R B plus R B ये आपका हो जाएगा पी। पी कितना है मेरे पास, पी है मेरे पास 120, इसको मैं 120 भी कर सकता हूं, कोई दिक्कत नहीं है। तो 3 टाइम्स ऑफ आर बी जो है मेरे पास 120 हो जाएगा, तो आरबी की वैल्यू कितनी हो जाएगी 40 किलो न्यूटन। तो आरबी अगर 40 हो गया तो आर ए कितना हो जाएगा, आर ए मेरे पास 80 हो जाएगा, बिकॉज 2 टाइम्स है आपका, आर ए मेरे पास 80 हो जाएगा इसमें, ठीक है। तो एक आरबी मेरे पास 40 है और आर ए मेरे पास 80 है, तो बोलो तो option number 3 is the correct answer. I hope ये आपको समझ में आया होगा। इजी क्वेश्चन था स्टूडेंट्स, कोई इसमें डिफिकल्टी वाली बात नहीं थी, बस आपको अपना बेसिक कॉमन सेंस लगाना था। अगर दो रिजिड सपोर्ट के बीच में कोई मटेरियल है, कितना भी जोर लगा लो, उसकी टोटल डिफॉर्मेशन उसकी जीरो ही रहेगी स्टूडेंट्स, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं जरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे, question number 10, bending moment at any section in a conjugate beam, देखो कॉन्जुगेट बीम की बात हो रही है, gives a dash in the actual beam. ये कॉन्जुगेट बीम मेथड क्या करता है, कॉन्जुगेट बीम मेथड से आप डिफ्लेक्शन वगैरह ये सब कैलकुलेट कर सकते हो। बहुत सारे मेथड्स हैं, मोमेंट एरिया मेथड है, कॉन्जुगेट बीम मेथड है, तो कॉन्जुगेट बीम मेथड से आप डिफ्लेक्शन वगैरह स्लोप वगैरह कैलकुलेट कर सकते हो। लेकिन कॉन्जुगेट बीम में कुछ टर्म्स जो आती हैं और जो एक्चुअल बीम में जो कुछ टर्म्स होती है उनका रिलेशन होता है। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा। Easy question, it is a very easy question, try कीजिए। तो बेंडिंग मोमेंट की बात करें, अगर आप कॉन्जुगेट बीम में बेंडिंग मोमेंट निकालोगे तो एक्चुअल बीम में क्या मिलेगा आपको, बताइए इसका आंसर क्या होगा।
ट्राई कीजिए, ट्राई कीजिए, इजी क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, इजी क्वेश्चन है, ट्राई कीजिए। जो भी इस लेक्चर को देख रहे हैं ना, ट्राई कीजिए। ओके, अभी अविनाश पासवान जी बोल रहे हैं डिफ्लेक्शन, अनिल कुमार जी बोल रहे हैं कुछ और, और कोई? डिफ्लेक्शन, बिल्कुल सही, इसमें बहुत सिंपल क्वेश्चन है। अगर आप कॉन्जुगेट बीम में बेंडिंग मोमेंट निकालते हो, अगर आप कॉन्जुगेट बीम में, यहाँ पे सीबी का मतलब है कॉन्जुगेट बीम, कॉन्जुगेट बीम में बेंडिंग मोमेंट निकालोगे, एबी का मतलब एक्चुअल बीम, तो एक्चुअल बीम में आपको मिलेगा डिफ्लेक्शन। अगर आप कॉन्जुगेट बीम में शियर फोर्स निकालोगे तो एक्चुअल बीम में स्टूडेंट्स आपको मिलेगा स्लोप, ठीक है, you will be getting the slope. अगर स्टूडेंट्स आप कॉन्जुगेट बीम में लोडिंग निकालोगे ना, कॉन्जुगेट बीम की, राइट, अगर आप कॉन्जुगेट बीम की लोडिंग यहाँ पे निकालोगे तो एक्चुअल बीम में आपको बेंडिंग मोमेंट अपॉन ईआई मिलेगा आपको, ठीक, ये भी आप कर सकते हो, सिंपल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नाउ इसका आंसर क्या हो जाएगा? Deflection is the correct answer. Next question is question number 11, bending equation. Bending equation मतलब जो फ्लेक्चरल इक्वेशन है आपका, राइट, फ्लेक्चरल फॉर्मूला भी इसको बोलते हैं, it is also called as the flexural formula. ये फ्लेक्चरल फॉर्मूला कौन सा है इसमें बताइए, इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए, simple question, anyone, everyone, everyone, यही सब क्वेश्चन आएँगे स्टूडेंट्स आपके एग्जाम में। हाँ, डिफ्लेक्शन बिल्कुल सही, डिफ्लेक्शन ही होता है, बिल्कुल सही, जबरदस्त। मोहित वर्मा बहुत बढ़िया, आशीष सिंह, अभिषेक त्रिपाठी बहुत बढ़िया। इसका बताइए, इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। ओके, ए ए ए बहुत सिंपल है। देखिए स्टूडेंट्स, आपको पता है जो बेंडिंग फॉर्मूला होता है, जो फ्लेक्चरल फॉर्मूला होता है, sigma by Y is equal to M by I is equal to E by R. इसको आप ऐसे भी कर सकते हो, sigma is equal to M into Y by I, और वाई को आप नीचे भी ले जा सकते हो तो आपका एम बाई जेड भी आप इसको कर सकते हो। जेड क्या है? सेक्शन मॉडुलस, ठीक है, वहाँ से इकोनॉमी वगैरह, स्ट्रेंथ वगैरह आप निकालते हो। तो ये क्या है स्टूडेंट्स आपके पास, ये है आपका फ्लेक्चरल फॉर्मूला। तो sigma M by I is equal to sigma by I is equal to E by R. Option number 1 is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, question number 12, which of the following assumptions is incorrect about the long column. इसमें से कौन सा अजम्पशन जो है लॉन्ग कॉलम के लिए इनकरेक्ट है? तो जब आप आइलर्स थ्योरी का इस्तेमाल करते हो students, right, pi square E I upon L square या एल इफेक्टिव स्क्वायर, उस टाइम पे कुछ अजम्पशंस होती है लॉन्ग कॉलम्स के लिए। तो कौन कौन सी अजम्पशंस हैं लॉन्ग कॉलम्स के लिए और कौन कौन सी नहीं है, तो आपको इनकरेक्ट बताना है इसमें से कौन सी अजम्पशन नहीं है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, देख के समझ में आ रहा है कि एक इसमें से अजम्पशन नहीं है। ट्राई कीजिए एवरीवन। देखिए स्टूडेंट्स क्वेश्चन को ध्यान से देखिए और जवाब दीजिए मुझे इसका। Everyone try to give me the answer.
Okay, Vinod Kumar ji D बोल रहे हैं। डी बोले तो material is non homogeneous and anisotropic. और कोई? क्या बात है विनोद, बहुत बढ़िया। इसका जवाब दीजिए मेरे को everyone, try to give me the answer. D D बिल्कुल सही। देखिए स्टूडेंट्स, देख के पता चलता है। पहला बोल रहा है द कॉलम बिहेव्स इलास्टिकली, ये एक अजम्पशन है। The load acts perfectly axial, मतलब लोड एकदम सेंट्रल एक्सिस पे एक्ट करेगा, ये भी इसकी अजम्पशन है, एकदम सही अजम्पशन है। The weight of the column is neglected, assumption सही है। Material is non homogeneous and anisotropic, ये गलत है। So we what we assume is that homogeneous है और आइसोट्रोपिक है आपका। Option number 4 is the correct answer because incorrect पूछा हुआ है आपसे, ठीक। Option number 4 is the correct answer. Question number 13, a closed coil helical spring, ये मान लो कि आपके पास क्लोज्ड कॉइल एक हेलिकल स्प्रिंग है आपके पास, सपोज समवॉट लाइक दिस, ठीक है, is subject to an axial load. एक आपने इसके ऊपर एक्सियल लोड लगा दिया, यहां पे पी लगा दिया, ये भी पी लगा दिया। The stress which is not produced in the wire of the spring, इसमें से कौन सा ऐसा स्ट्रेस है जो कि वायर्स के अंदर प्रोड्यूस नहीं होता? Number 1 torsional shear stress, compressive stress, direct shear stress या फिर बेंडिंग स्ट्रेस। बताइए इसका आंसर क्या होगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अगर आपने स्प्रिंग्स के बारे में पढ़ा है स्टूडेंट्स तो आपके पास हर एक चीज का फॉर्मूला है, right. You have the formula of torsion also, you have the formula of the direct also, you have the formula of the bending also, लेकिन एक फॉर्मूला आपके पास नहीं होता है। ट्राई कीजिए इसका आंसर क्या होगा। कंप्रेशन, बिल्कुल सही। कंप्रेसिव स्ट्रेस का मेरे पास कोई फॉर्मूला नहीं होता, ठीक है ना। तो option number 2 is the correct answer. इसमें से कंप्रेसिव स्ट्रेस आपका नहीं निकलता, सिर्फ आप एक्सियल वगैरह निकालते हो, बेंडिंग निकाल सकते हो, डायरेक्ट शेयर निकाल सकते हो, टॉर्शन शेयर स्ट्रेस आप निकाल सकते हो, लेकिन कंप्रेशन स्ट्रेस आप नहीं निकालते हो। तो ये आपका not produce वाला इसका जवाब हो जाएगा स्टूडेंट्स, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं जरा। अगला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे, question number 14। A ring beam of an inched tank carries a hoop tension of 120 kilonewton. The beam cross section is 250 mm wide and 40 mm deep, and it is reinforced with 4 bars of 20 mm diameter of Fe415 grade. The modular ratio of the concrete is 10. The tensile stress in the concrete is what? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, थोड़ा सा आप अपना दिमाग लगाना तभी इसका जवाब आपको मिलेगा, अदरवाइज इसको आप सॉल्व नहीं कर पाओगे अगर दिमाग नहीं लगाओगे तो। देखिए क्या पूछ रहे हैं क्वेश्चन में, a ring beam of an inched tank की बात कर रहा है, मॉडुलर रेशियो आपको दिया हुआ है, आपसे टेंसाइल स्ट्रेस पूछ रहा है कि टेंसाइल स्ट्रेस क्या होगा, right. The tensile stress in the concrete. तो टेंसाइल स्ट्रेस का एक फॉर्मूला है in the terms of modular ratio, right. वो क्या है, अगर आपको फॉर्मूला पता है तभी आप इसको निकाल सकते हो, अदरवाइज ये क्वेश्चन आपसे नहीं निकलेगा। अगर नहीं पता तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ स्टूडेंट्स फॉर्मूला क्या है आपका। सो टेंसाइल स्ट्रेस जो निकलता है आपका इंस्ड टैंक में, that is equal to T. T क्या है, hoop tension divided by B into D plus modular ratio minus one and into area of steel. तो ये आपके पास फॉर्मूला है। अगर आपको ये फॉर्मूला याद होगा तभी आप निकाल सकते हो, फॉर्मूला याद नहीं है तो आप इसको सॉल्व नहीं कर पाओगे, ठीक है। अब मैंने सब कुछ आपको बता दिया। टी है आपका hoop tension, B into D आपका क्रॉस सेक्शन एरिया है आपका, एम है मॉडुलर रेशियो, AST है आपका एरिया ऑफ स्टील। अब बस आप सिग्मा टी निकालो, आपका आंसर आ जाएगा। ट्राई कीजिए, इसका आंसर क्या होगा एवरीवन। और एरिया ऑफ स्टील कैसे निकलेगा, एक बार का एरिया को आप जो है नंबर ऑफ बार से मल्टीप्लाई कर दीजिए, pi by four into D square को एन से नंबर ऑफ बार से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपका एएसटी भी आपका निकल जाएगा। ट्राई कीजिए एवरीवन। विदाउट कैलकुलेटर शायद थोड़ा पॉसिबल ना हो सॉल्व करना, तो आप कैलकुलेटर का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन ये क्वेश्चन ऑलरेडी किसी एग्जाम में पूछा हुआ है, राइट। ये आपका यूपीपीएससी एई में पूछा गया है, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये यूपीपीएससी क्वेश्चन जो है ना आपका, ये यूपीपीएससी में ऑलरेडी पूछा जा चुका है, यूपीपीएससी के एई में पूछा जा चुका है 2019 का जो एई का एग्जाम था, ठीक है ना। तो ऑब्वियसली बात है कि भाई अगर यूपीपीएससी में कैलकुलेटर्स अलाउड नहीं है और NHPC में भी अलाउड नहीं है तो विदाउट कैलकुलेटर भी ये सॉल्व हो सकता है, लेकिन थोड़ा सा मुश्किल है, बट हो सकता है। ट्राई कीजिए एवरीवन, थोड़ा सा दिमाग लगाइए स्टूडेंट्स, आंसर आ जाएगा आपका। ट्राई कीजिए। बी बोल रहे हैं कुछ बच्चे, बी। और जो भी लेक्चर को देख रहा है स्टूडेंट्स, आपको वन परसेंट भी अगर समझ में आ रहा है, even if you are getting one percent, give it a quick like everyone, try कीजिए। देखिए स्टूडेंट्स, चलिए कैलकुलेट तो कर ही लेते हैं जब आपसे नहीं हो पा रहा। देखिए स्टूडेंट्स, तो एक काम कीजिए, सब कुछ वैल्यूज को पुट कर दीजिए यहाँ पे। तो सिग्मा टी जो होगा आपके पास ये कितना हो जाएगा, तो टी आपको दिया हुआ है कितना, 120 किलो न्यूटन, सो 120 आपको टी दिया हुआ है, divide by B into D. अब देखिए बी क्या दिया आपको, विड्थ आपको दिया 250 mm wide and 40 mm deep, तो आपका हो जाएगा 250 into four hundred, not sorry 40, it is 400, right, plus modular ratio कितना आपके पास 10 minus one into area of steel. अब नंबर ऑफ बार्स कितनी है, 4, एक बार 20 mm डायमीटर की है, सो 4 into pi by four into twenty का होल स्क्वायर स्टूडेंट्स, ठीक है। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, मेरे को जल्दी सॉल्व करना है तो मैं कैलकुलेटर का इस्तेमाल कर लेता हूँ। सो 120 और ये आपका आ जाएगा students 120 and divided by, divided by ये आपका हो जाएगा 120 divided by 250 into four hundred plus nine into ये आपका हो जाएगा 4 से 4 कैंसिल हो गया आपका, तो 3.14 into three point one four into four hundred. तो स्टूडेंट्स ये आपका आ जाएगा कितना, अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 1, अगर मैं किलो न्यूटन अगर न्यूटन में कन्वर्ट कर दूं इंटू 1000, ये आपका आ जाएगा 1.07। अगर मैं इसको न्यूटन में कन्वर्ट कर दूं किलो न्यूटन को, तो आपका आ जाएगा कितना, this will be equal to 1.07 newton per mm square, because यहाँ पे न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में पूछा गया था। Option number 2 is the correct answer. And I can understand ये विदाउट कैलकुलेटर थोड़ा सा मुश्किल होगा, बट स्टिल एग्जाम में पूछता है तो भाई कैलकुलेटर तो अलाउड नहीं होता है, बट ट्राई कीजिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, shrinkage cracks in RCC slab can appear due to what? जो श्रिंकेज क्रैक्स आते हैं आरसीसी की स्लैब में, मान लो कि ये आपके पास श्रिंकेज क्रैक्स ऐसे आ गए आपके पास, राइट, ये किसकी वजह से आते हैं? Number 1, improper, improper curing, improper loading, improper formwork या इंप्रॉपर मिक्सिंग ऑफ कंक्रीट। बताइए इसका जवाब क्या होगा, ट्राई कीजिए, इजी क्वेश्चन। हाँ बिल्कुल सही, 1.067 या 1.07 के आसपास, बिल्कुल सही। इसका बताइए मेरे को, श्रिंकेज क्रैक्स क्यों डेवलप होते हैं स्टूडेंट्स, राइट, ट्राई कीजिएगा। क्योरिंग, क्योरिंग बिल्कुल सही। देखिए जब भी श्रिंकेज की बात आ जाएगी तो समझ जाना कि भैया क्योरिंग ढंग से नहीं हो पा रही है, इम्प्रॉपर क्योरिंग की वजह से आपके श्रिंकेज क्रैक्स आपके डेवलप होते हैं। बोले तो option number 1 is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। Next question is question number 16. What is the maximum diameter of the main reinforcement used in slab of overall thickness of 160 mm as per IS? इतना बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है स्टूडेंट्स। IS 456 आपको क्या बोलता है? IS 456 आपको ये बोलता है कि स्लैब के अंदर जो मैक्सिमम डायमीटर होना चाहिए बार का वो कितना होना चाहिए स्टूडेंट्स? 5/8। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, shall not exceed as per IS 456। Clause मेरे को याद नहीं है कि कौन सा क्लॉज है, clause that is not important, कि जो मैक्सिमम डायमीटर है बार का D max, it should never be greater than कितना, 5/8। तो यहां से आपका आपका जो है जवाब आ जाएगा। ट्राई कीजिए students everyone, try to give me the answer. 2020, देखिए बड़ा सिंपल है, तो कुछ बचा ही नहीं इसमें। तो मैक्सिमम डायमीटर जो होगा बार का कितना हो जाएगा आपका ये, it should not be more than 5 आपको दिया कितना, 5 आपको दिया है वन सिक्सटी, सॉरी 5 मैक्स उल्टा लिख देना, 5 मैक्स यहाँ पे लिखना है मेरे को, डी यहाँ पे लिखना है, डी यहाँ पे लिखना है, सॉरी 5 मैक्स तो कितना हो जाएगा मेरे पास, 5 max it should not be greater than 160 divide by 8, तो बोले तो कितना हो जाएगा आपका 20 mm। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसमें answer, option number 4 is the correct answer. ठीक है, ये उल्टा लिख दिया मैंने आपका, 5 max, maximum diameter of the bar should not be greater than depth of the slab upon 8। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Next question is question number 17। As per the Indian Standard Code of Practice for Pre-Stressed Concrete, the minimum grade of concrete to be used for post-tensioned and pre-tensioned structural elements are respectively. तो प्री टेंशन के लिए और पोस्ट टेंशन के लिए मिनिमम ग्रेड ऑफ कंक्रीट कितना होना चाहिए? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जाता है, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है आपका प्री स्ट्रेसिंग कंक्रीट से। बताइए इसका जवाब क्या होगा, ट्राई कीजिए students everyone, try to give me the answer.
बताइए स्टूडेंट्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही इजी क्वेश्चन भी है, रटने वाला क्वेश्चन है। अगर आपको रट्टा इसका बजा हुआ है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं बजा है तो फिर दिक्कत है। ट्राई कीजिए। जी जी बिल्कुल सही। देखिए स्टूडेंट, आपका जो पोस्ट टेंशन है इसके लिए आपका मिनिमम होता है एम थर्टी, और जो प्री टेंशन है इसके लिए आपका मिनिमम होता है आपका एम फोर्टी। ठीक है, तो क्या हो जाएगा आपका M thirty and M forty, बोले तो option number four is the correct answer. ये ऑप्शन नंबर टू मत लगा देना क्योंकि क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो, पहले इसने पोस्ट टेंशन पूछा है फिर बाद में इसने प्री टेंशन पूछा है। तो कई बार बच्चे क्या होते हैं बिना क्वेश्चन को देखे रट्टा मारा तो होता है एम फोर्टी एम थर्टी ये लगा देंगे। अरे भाई ध्यान से पढ़ो, पहले पोस्ट पूछा है तो पोस्ट का एम थर्टी होता है, फिर बाद में प्री पूछा है उसने, रेस्पेक्टिवली भी दिया हुआ है। रेस्पेक्टिवली का मतलब होता है क्रमबद्ध तरीके से, एक के बाद एक, राइट। तो ये है आपका option number four is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, question number eighteen, losses in pre-stress like shrinkage and relaxation comes under number 1 immediate, number 2 time dependent, number 3 both 1 and 2, number 4 none of these. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बताइए इसका आंसर क्या होगा। एनीवन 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 ट्राई कीजिए स्टूडेंट्स। लॉसेस इन प्री श्रिंकेज और जो रिलैक्सेशन लॉस है वो कौन से लॉस के अंडर में आते हैं? इमीडिएट लॉस के अंडर में या टाइम डिपेंडेंट के अंडर में या बोथ वन एंड टू या फिर नन ऑफ दीज। बताइए इसका आंसर क्या होगा। बोथ, अभिषेक त्रिपाठी बोथ बोल रहे हैं, सी बोल रहे हैं, विनोद कुमार जी, और कोई? वन एंड टू। देखिए स्टूडेंट्स, पहले मैं बात करता हूं लॉसेस के बारे में कि जो लॉस होते हैं वो दो तरह के होते हैं आपके पास। एक तो इमीडिएट लॉस होता है आपके पास, इमीडिएट लॉस, एक है आपका time dependent loss, time dependent loss. Immediate loss में स्टूडेंट्स आपका आता है इलास्टिक शॉर्टनिंग, इलास्टिक शॉर्टनिंग। इसके अलावा इमीडिएट में आपका आ जाएगा फ्रिक्शन लॉसेस, राइट। इसके अलावा स्टूडेंट्स इमीडिएट में आपका आ जाएगा एनकरेज स्लिप, एनकरेज स्लिप। ठीक है, बात करते हैं टाइम डिपेंडेंट की। तो टाइम डिपेंडेंट में एक तो आपका आ जाएगा क्रीप, एक आपका आ जाएगा श्रिंकेज और एक आपका आ जाएगा रिलैक्सेशन, रिलैक्सेशन। ठीक है, तो ये आपके लॉसेज हैं जो कि मेनली आपके प्री स्ट्रेस कंक्रीट में आते हैं। क्वेश्चन में पूछ रहा है कि श्रिंकेज और रिलैक्सेशन कौन से कैटेगरी के अंडर आते हैं, तो ये आपके टाइम डिपेंडेंट के अंडर आते हैं। Option number two is the correct answer of this question. I hope ये आपको समझ में आया होगा। I don't know कि आप लोग ऑप्शन नंबर थ्री कैसे बोल रहे थे।
हाँ बिल्कुल सही, टाइम डिपेंडेंट में आते हैं। आगे बढ़ते हैं। Question number 19, diamond pattern of bolting. ये जो आपका बोल्टिंग का जो डायमंड पैटर्न है आपका, एक यहाँ पे लगाया, एक यहाँ पे लगाया ऐसे, राइट, एक यहाँ पे लगाया, ये जो डायमंड पैटर्न ऑफ बोल्टिंग है, it is beneficial over the chain bolting and the staggered bolting because number one, it transmits maximum force, it has maximum efficiency, it is easy to fabricate, it leads to minimum deflection. बताइए इसका आंसर क्या होगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। डायमंड बोल्टिंग के बहुत सारे benefits हैं, लेकिन इसमें जो benefits दिए हैं उसमें से एक बेनिफिट बहुत ही ज्यादा आपका सही लग रहा है ऑप्शन को देख करके। बताइए इसका आंसर क्या होगा। सर आईआरएमएस सीएससी के थ्रू हो सकता है कि देखिए आईआरएमएस के ऊपर हर कोई जो है यूट्यूब पे अपने अपने विचार प्रकट करता है स्टूडेंट्स, लेकिन आईआरएमएस का अभी कुछ कंफर्म नहीं है क्या होगा क्या नहीं होगा, ठीक है ना। इंजीनियरिंग सर्विस में तो वैकेंसी नहीं आ रही है, राइट, वहां से भी सिविल सर्विस से भी वैकेंसी हटा दी है, अब पता नहीं ये कैसे काम चला रहे हैं, मेरे को समझ नहीं आ रहा है, ठीक है ना। लेकिन आईआरएमएस का भी कुछ कंफर्म नहीं है कि क्या होगा क्या नहीं होगा। हाँ ओके, बी बी बिल्कुल सही स्टूडेंट। देखिए इसकी मैक्सिमम सबसे ज्यादा होती है एफिशिएंसी, मैक्सिमम एफिशिएंसी सबसे ज्यादा होती है आपकी किसकी, diamond bolting, and that is why इसको हम लोग प्रेफर करते हैं बाकी जगह से। एफिशिएंसी का मतलब क्या होता है, एफिशिएंसी जो होती है जॉइंट की, strength of joint upon strength of plate होती है, राइट। सो यहाँ पे मैं लिखता हूँ एफिशिएंसी ऑफ जॉइंट जो होती है, एफिशिएंसी ऑफ या eta of joint that is equal to strength of joint, strength of joint upon strength of plate, strength of plate. और भी बहुत सारे फॉर्मूले होते हैं आपके पास, लेकिन बस इतना याद रखिएगा, इसकी एफिशिएंसी बहुत ज्यादा होती है डायमंड बोल्टिंग की, एंड that is why इसको हम लोग इस्तेमाल करते हैं। Question number 20, according to IS इतना maximum effective slenderness ratio for a tension member. देखो टेंशन मेंबर की बात हो रही है, for a tension member in which reversal of direct stress occur due to loads other than wind और सिस्मिक फोर्सेस। सीधा रट्टे वाला क्वेश्चन है स्टूडेंट्स। IS 800 में जो अगर आपका स्टील का जो IS है, कुछ पढ़ो या ना पढ़ो, टेंशन और कंप्रेशन मेंबर्स के जो है स्लेंडरनेस रेशियो जरूर पढ़ लेना, because यहां से ऑलमोस्ट हर बार एग्जाम में जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो यहां से आपसे पूछ रहा है कि स्लेंडरनेस रेशियो क्या होगा टेंशन मेंबर का, जिसमें आपके रिवर्सल ऑफ स्ट्रेस होता है because of wind other than seismic and the wind load. तो बताइए इसका जवाब क्या होगा, ट्राई कीजिए, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन। 400, 400 उसका होता है जो हमेशा टेंशन मेंबर है उसका होता है। इसका बताइए इसका आंसर क्या होगा। सर आरआरबी जेई की वैकेंसी 2022 में आ सकती है कि देखिए बहुत ज्यादा चांसेस है कि वैकेंसी आएंगी। एक अभी नोटिफिकेशन भी आया था आपका रेलवेज का कि उनको रिक्वायरमेंट है बहुत ज्यादा कैंडिडेट्स की, तो मोस्ट मोस्ट प्रोबेबली कि आपकी वैकेंसीज आएंगी आरआरबी जेई की।
ओके, बी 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 बहुत ही सिंपल है, कोई बी बोल रहा है, कोई सी बोल रहा है। देखिए स्टूडेंट इसका आंसर है 180। टेंशन मेंबर की बात कर रहा है, reversal of a direct stress occur due to load other than wind और सिस्मिक लोड, तो आपका आंसर हो जाएगा option number A, that is 180 is the slenderness ratio students. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Question number 21, the fasteners gusseted in gusseted base plate are designed for. ये जो गसेटेड बेस प्लेट होती है आपके पास, राइट, मान लो कि कॉलम है, ये नीचे आपने गसेटेड बेस प्लेट आपने लगा दिया कुछ इस टाइप से, इसमें जो आप फास्टनर्स यूज करते हो किसके लिए डिजाइन होते हैं? Number 1, 25% of common, uh, column load, 50% of column load, 75% of column load या फिर 100% ऑफ कॉलम लोड। सीधा रट्टे वाला क्वेश्चन है, I S 800 में डायरेक्टली इसका मेंशन है कि किसके लिए आपको फास्टनर्स को डिजाइन करना है। बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। एनीवन, एनीवन, वन वन, कोई वन बोल रहा है। देखिए स्टूडेंट्स I S 800 आपको क्या बोलता है? I S 800 ये बोलता है कि जब आप फास्टनर्स लगाते हो बेस प्लेट में तो अजम्पशन क्या होती है कि 50% लोड तो डायरेक्टली कॉलम जो है ट्रांसफर करेगा और 50% लोड जो आपके फास्टनर्स यहाँ पे लगे होंगे, 50% लोड आपका फा-, फास्टनर्स के थ्रू आपका ट्रांसफर होगा। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? Option number 2 is the correct answer. 50% load जो है कॉलम खुद ट्रांसफर करेगा डायरेक्टली और 50% लोड जो है वो फास्टनर्स के थ्रू ट्रांसफर होगा। तो फास्टनर्स को हम लोग जो कॉलम पे लोड आता है उसके 50% के लिए डिजाइन कर देते हैं। Option number 2 is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। Question number 22, if the number of possible plastic hinges are 4 and the degree of static indeterminacy of the structure is 2, then the number of possible independent mechanism. Mechanism का मतलब होता है कि कितने तरीके से वो जो मेंबर है वो फेल हो सकता है, right? That is the meaning of mechanism. तो नंबर ऑफ प्लास्टिक हिंजेस आपको दिए हुए हैं, that is equal to 4, और डिग्री ऑफ स्टैटिक इनडिटर्मिनेसी आपको दी है कितना, 2। तो आपको बताना है कि number of possible independent mechanism कितने तरीके से फेल हो सकता है, ये आपको बताना है। बहुत ही सिंपल है, सीधा सा इसका फॉर्मूला है, राइट। ट्राई कीजिए, इसका आंसर क्या होगा, कितने तरीके से फेल हो सकता है। स्टैटिक इनडिटर्मिनेसी हमेशा मैकेनिज्म को कम करती है, ये भी आप याद रखना। मैं थोड़ा पानी पी लेता हूं, आप तब तक इसको सॉल्व कीजिए स्टूडेंट्स। बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। Everyone, everyone who is watching the lecture, everyone बताइए, जबरदस्त।
देखिए बड़ा सिंपल है स्टूडेंट्स, आपको अगर नंबर ऑफ मैकेनिज्म्स निकालने हैं आपको, लेट अस से मैकेनिज्म एम है आपका, मैकेनिज्म मतलब कितने तरीके से फेल हो सकता है, वो होता है आपका number of plastic hinges minus static indeterminacy. Simple है आपका। तो आपका चार है आपका, चार माइनस दो है आपका, तो दो तरीके से ये जो बीम है आपकी ये फेल हो सकती है। मैकेनिज्म क्या होता है, देखो for example let us fixed beam है, राइट। ये फिक्स्ड बीम है, अगर आपसे कोई पूछे कि अच्छा इसके मैकेनिज्म बताओ, इसके मैकेनिज्म क्या होंगे, तो देखिए पहले आप निकालिए नंबर ऑफ प्लास्टिक हिंजेस। मान लो कि यहाँ पे लोड लग रहा है, एक प्लास्टिक हिंज आपका यहाँ बन सकता है, एक आपका प्लास्टिक हिंज यहाँ बन सकता है, एक आपका प्लास्टिक हिंज आपका यहाँ बन सकता है, राइट। इसके अलावा स्टूडेंट इसकी स्टैटिक इंडिटर्मिनेसी कितनी होगी, बिकॉज ऊपर से लोड लग रहा है, अगर ऊपर से लोड लगेगा तो इसकी स्टैटिक इंडिटर्मिनेसी आपकी वन हो जाएगी, राइट। तो कैसे निकालोगे फिर आप इसको, एक इसमें आपका हो जाएगा कितना, थ्री माइनस वन, इसके नंबर ऑफ इंडिपेंडेंट मैकेनिज्म आपके टू हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप निकालते हो तो option number two is the correct answer, one is the correct answer. आगे बढ़ते हैं question number 23, for the centrally supported uniform beam as shown in the figure, values of F1 and F2, F1 कहां पे, अच्छा ये F2, when the beam is in equilibrium, यहां पे आप लगाओगे कौन सा, वेरिग्नॉन थ्योरम। कौन सी थ्योरम लगेगी यहां पे, Varignon theorem. Varignon theorem, Varignon theorem engineering mechanics की एक थ्योरम है, यहां पे लगाओगे बहुत ही इजीली आपका सवाल आ जाए, आंसर आ जाएगा, बहुत ही सिंपल है। ट्राई कीजिए इसका आंसर क्या होगा एवरीवन, बहुत ही सिंपल है स्टूडेंट्स। अगर आपको वेरिग्नॉन थ्योरम नहीं पता कि वेरिग्नॉन थ्योरम क्या होती है, आप इसको summation of F Y is equal to zero and summation of moment is equal to zero से भी आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वेरिग्नॉन थ्योरम से आंसर आपका जल्दी आ जाएगा। बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए, ट्राई कीजिए, ट्राई कीजिए स्टूडेंट्स फटाफट चलिए। And whosoever is watching the lecture, एक फटाफट लाइक कर दीजिए स्टूडेंट्स, लाइक करने में कुछ नहीं जाता, इसमें आपका घाटा ही है, है ना, इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता। बताइए, देखिए बड़ा सिंपल है, एक काम करो, अगर आपको वेरिग्नॉन थ्योरम नहीं पता, वेरिग्नॉन थ्योरम क्या होती है, अगर कोई पैरेलल फोर्सेस अगर इक्विलिब्रियम में है तो किसी भी फोर्स के अंडर आप मोमेंट को जीरो लेकर के आप पुट कर सकते हो उसको, ठीक है, किसी भी फोर्स को आप जो है जीरो ले सकते हो, किसी भी मोमेंट को आप जो है जीरो ले सकते हो किसी भी फोर्स के अंडर में, वो है वेरिग्नॉन थ्योरम। लेकिन अगर आपको वेरिग्नॉन थ्योरम नहीं पता कोई बात नहीं, अगर देखो ये इक्विलिब्रियम में है तो पहला इक्वेशन तो मेरा बन जाएगा F one plus F two is equal to five kilo newton, ये तो पहला इक्वेशन बन गया। दूसरा एक काम करो, किसी भी फोर्स के अबाउट आप मोमेंट को जीरो ले लो, लेट अस से मैं लेता हूं, ये है मेरा लेट अस से पॉइंट ए, तो पॉइंट ए के अबाउट मोमेंट को आप जीरो ले लो, तो क्या हो जाएगा आपका, ये देखो अब क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज आपको पता होना चाहिए, तो ये आपका हो जाएगा minus F one into ten, तो ये आपका हो जाएगा plus five into seven that is equal to zero.
<clears throat> तो F1 कितना आ जाएगा मेरे पास, seven into five is thirty five divide by ten, ये आ जाएगा मेरा 3.5 किलो न्यूटन। तो F1 मेरा 3.5 हो गया, इसको यहाँ पे पुट कर दो तो F2 कितना आ जाएगा मेरे पास, F2 मेरे पास हो जाएगा 1.5। तो F2 1.5 है और F1 मेरा 3.5 है, तो बड़ा सिंपल से आपका आंसर क्या आ जाएगा, option number 1 is the correct answer. ठीक है, ऐसे कर सकते हो। वेरिग्नॉन थ्योरम से भी आप कर सकते हो, उसमें भी यही करते हैं, किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट के बाद मोमेंट को जीरो पुट करते हैं, वो आपकी वेरिग्नॉन थ्योरम होती है जो कि आपकी इंजीनियरिंग मैकेनिक्स की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Question number 24, the mercury does not wet the glass tube. मान लो कि ये ग्लास ट्यूब है, जब आप इसमें मर्क्यूरी रखते हो ना, मर्क्यूरी एकदम मिनिमम सरफेस एरिया को वो करता है, कवर करता है, ये मैक्सिमम सरफेस एरिया कवर नहीं करता, बिकॉज वो एक आपका नॉन वेटिंग फ्लूइड है। मान लो कि ग्लास सरफेस है, ग्लास सरफेस के ऊपर अगर आप मर्क्यूरी रखोगे ना तो ऐसा हो जाएगा कुछ ऐसा, राइट। अगर पानी रखोगे तो पानी ऐसा हो जाएगा, पानी मैक्सिमम सरफेस को कवर करेगा। This is due to the property of liquid known as number 1 density, compressibility, surface tension या विस्कोसिटी। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, बताइए एनीवन, ट्राई कीजिए स्टूडेंट, ट्राई कीजिए एवरीवन, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए एनीवन, एनीवन। बी बोल रहे हैं आशीष सिंह। देखिए बड़ा सिंपल है भाई, सरफेस टेंशन एक ऐसी प्रॉपर्टी है जो कि इनको वेटिंग या नॉन वेटिंग फ्लूइड बनाती हैं। अगर मर्क्यूरी प्लस ग्लास होगा ना तो वो आपका नॉन वेटिंग फ्लूइड होगा, राइट। मर्क्यूरी प्लस ग्लास ये आपका नॉन वेटिंग फ्लूइड की तरह काम करेगा आपका मर्क्यूरी। अगर वाटर प्लस ग्लास होगा आपका तो ये आपका वेटिंग फ्लूइड की तरह काम करेगा, ये मैक्सिमम सरफेस को कवर करेगा। इसका मेन रीजन है सरफेस टेंशन, सब सिंपल सा। इसका मेन रीजन क्या है, that is the surface tension is the main reason for it. Option number 3 is the correct answer. बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही, जबरदस्त आशीष, आ, सोपन विश्वास बहुत बढ़िया, विधनवेश्वरी सिंह बहुत बढ़िया, दीपक बहुत बढ़िया, बिंदेश्वरी सिंह बिल्कुल सही। आगे बढ़ते हैं, question number 25, a flow is said to be supersonic. देखिए स्टूडेंट्स, हाइपरसोनिक, सुपरसोनिक, ये फ्लो जो होते हैं आपके एक डायमेंशनलेस नंबर है, उसका नाम है मैक नंबर। कई नंबर्स होते हैं, रेनॉल्ड नंबर है, फ्रॉड नंबर है, आइलर नंबर है आपके पास, राइट, मैक नंबर है आपके पास, वेबस्टर वेबर नंबर है आपके पास। इसमें जो मैक नंबर है, मैक नंबर की मदद से आप ये बता सकते हो कि कोई फ्लूइड जो है सुपरसोनिक है कि हाइपरसोनिक है कि सबसोनिक है, लेकिन मैक नंबर की जो वैल्यू है वो आपको याद करनी पड़ेगी। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा। अगर आपको वैल्यूज याद है मैक नंबर की तो आप इसका आंसर बता सकते हो, नहीं तो नहीं बता पाओगे। ट्राई कीजिए।
एनीवन ट्राई कीजिए स्टूडेंट्स, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। मोर देन सिक्स, मोर देन, देखिए स्टूडेंट्स बड़ा सिंपल है। अगर आपका मैक नंबर जो है, यहाँ पे मैं वैल्यू देता हूँ, राइट, अगर आपका मैक नंबर जो है 0.8 से कम है, इस वाले फ्लो को मैं बोलूंगा सबसोनिक फ्लो। देखिए मैक नंबर में आप ना साउंड की स्पीड से कंपेयर करते हो किसी भी चीज को, ठीक है। अगर आपका मैक नंबर जो है 0.8 से लेकर के 1.3 के बीच में लाई करता है, तो इस वाले फ्लो को आप बोलोगे ट्रांसोनिक फ्लो, ट्रांसोनिक फ्लो। अगर आपका मैक नंबर जो है 1 है, एग्जैक्टली 1 है, इसको मैं बोलूंगा आपका sonic flow, this is called as the sonic flow. अगर आपका मैक नंबर स्टूडेंट्स 1.3 से लेकर के आपका फाइव है ना, फाइव, हाँ फाइव तक, राइट, फाइव तक अगर लाई करता है स्टूडेंट, इसको हम लोग बोलते हैं सुपरसोनिक फ्लो, सुपरसोनिक। अगर आपका मैक नंबर जो है ग्रेटर देन फाइव है, इसको मैं बोलता हूं स्टूडेंट्स आपका hypersonic flow, hypersonic flow. Question में क्या बोल रहा है, अब flow is said to be supersonic. तो सुपरसोनिक कब होगा, जब मैक नंबर की वैल्यू जो है 1.6 से 1.3 से लेकर के और 5 के बीच में जब लाई करेगी स्टूडेंट, ठीक है ना। यहाँ पे 1.3 और 5 तो नहीं दिया हुआ, लेकिन हाँ यहाँ पे 1 और 6 दिया हुआ है, तो मेरा जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा, ठीक है। अगर मैक नंबर मोर देन 6 होगा तो वो तो आपका हाइपरसोनिक की कैटेगरी में आएगा, लेकिन option number 2 is the most appropriate answer. इस टेबल को आप याद रखिएगा, इस टेबल से ना कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ये जो टेबल है ना आपकी, ये एक इंपॉर्टेंट टेबल है, चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो या फिर मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप पे पीडीएफ डाल ही दूंगा इस सेशन की, तो वहां पे आप इसको देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते स्टूडेंट्स, अगला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे, question number 26, which pair of hydraulic turbine you will choose if the operating condition of head is more than 400 metre, मतलब हाई हेड है आपका, and part and for part load operation respectively, मतलब हाई हेड के लिए आप कौन सी टरबाइन का इस्तेमाल कर सकते हो। मतलब कान को ये जो है ना घुमा के पकड़ रहा है, कहने का मतलब ये इसका ये है कि हाई हेड टरबाइन के लिए आप कौन सा टरबाइन इस्तेमाल कर सकते हो हाई हेड के लिए। बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए, ट्राई कीजिए स्टूडेंट्स। लेट हो गया कोई बात नहीं, अच्छा गलत हो गया कोई बात नहीं, इसका बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए students, everyone try to give me the answer. Okay, Ashish Singh बोल रहे हैं सी, सी बोले तो क्या बोल रहे हैं सी में, पेल्टन व्हील टरबाइन और कैप्लान टरबाइन, अच्छा ठीक है, और बताइए।
सी सी, देखिए बड़ा सिंपल है। देखिए स्टूडेंट्स, पहले तो बात करते हैं हेड की, राइट। देखो क्वेश्चन में दो चीज बोल रहा है, एक तो बोल रहा है इसमें if the operating condition of head is more than 400 metre, तो पहले तो हेड की बात कर लेते हैं स्टूडेंट, राइट। जब भी आपका हेड 300 मीटर या ज्यादा होगा तो हम लोग पेल्टन व्हील का इस्तेमाल करते हैं, ये याद रखना, राइट। जब भी आपका ऑपरेटिंग हेड 300 मीटर या उससे ज्यादा होगा तब हम लोग जो है पेल्टन व्हील का इस्तेमाल करते हैं। तो पहला तो कंडीशन हो गया कि पेल्टन व्हील आएगा ही आएगा। तो बल्ब टरबाइन ये तो छोड़ो उसको, पेल्टन व्हील कहां पे है? पेल्टन व्हील मेरा सिर्फ ऑप्शन नंबर सी में है, तो ऑप्शन नंबर सी मेरा करेक्ट हो जाएगा। लेकिन सुनिए, यहां पे कैप्लान टरबाइन भी दिया हुआ है। कैप्लान टरबाइन क्यों दिया है? ये है इसका second. And for part load operation, देखिए स्टूडेंट्स पार्ट लोड ऑपरेशन क्या होता है, जो आपका कैप्लान टरबाइन है, कैप्लान टरबाइन के जो पार्ट्स हैं ना, जो उसके ब्लेड्स हैं वो मूवेबल ब्लेड्स होते हैं, राइट। और मूवेबल ब्लेड्स को स्टूडेंट्स क्या होता है आपका, वो उसमें जो जब फ्लो सेपरेट होता है तो वहां पे लॉसेस बहुत ही कम होते हैं, या मैं शॉर्ट में ये बोल सकता हूं कि कैप्लान टरबाइन की एफिशिएंसी बहुत ज्यादा होती है, राइट। वो डिस्चार्ज को जब वो फ्लो सेपरेट होता है तो वहां पे उसकी एफिशिएंसी ज्यादा होती है, लॉसेस बहुत ही कम होते हैं। तो वो होता है आपका पार्ट सिचुएशन या पार्ट लोड ऑपरेशन। तो कैप्लान टरबाइन के बिकॉज ब्लेड्स आपके मूव करते हैं तो वो पार्ट लोड ऑपरेशन को बहुत ही सही से हैंडल करता है। तो option number three is the correct answer. बाकी पेल्टन व्हील से आपको समझ में आ गया ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट आंसर है। कैप्लान क्यों दिया हुआ है? बिकॉज ये पार्ट लोड ऑपरेशन जो है उसको बहुत अच्छे से हैंडल करता है, इसकी एफिशिएंसी बहुत ज्यादा होती है बिकॉज इसके ब्लेड्स जो होते हैं वो मूव करते हैं, राइट। जो ब्लेड्स होते हैं इसके मूवेबल ब्लेड्स होते हैं, दैट इज वाई इसकी ज्यादा एफिशिएंसी होती है। आगे बढ़ते हैं, Question number 27, the maximum number, the maximum possible value of the group index of soil. ये ग्रुप इंडेक्स कहां पे इस्तेमाल करते हैं? हाईवे रिसर्च बोर्ड की जो क्लासिफिकेशन है for the fine grained soil. तो किस सॉइल को आप जो है इस्तेमाल करोगे हाईवे के सबग्रेड में, किस सॉइल को इस्तेमाल नहीं करोगे, ये डिपेंड करेगा उसके ग्रुप इंडेक्स पे। हाईवे के अंदर हम लोग सॉइल की क्लासिफिकेशन वैसे नहीं करते हैं यूएससीएस वाली, यूनिफाइड सॉइल क्लासिफिकेशन सिस्टम, उसकी अलग से क्लासिफिकेशन होती है एचआरबी वाली, हाईवे रिसर्च बोर्ड वाली, ए वन से लेकर के ए सेवन, फिर ग्रुप फाइन ग्रेन के लिए ग्रुप इंडेक्स वगैरह, राइट। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा, ग्रुप इंडेक्स की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है? ट्राई कीजिएगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन है student, try to give me the answer, बहुत ईजी क्वेश्चन है। बी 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 बी, बहुत बढ़िया। देखिए स्टूडेंट्स आपकी जो ग्रुप इंडेक्स की वैल्यू है ना, ये जीरो से लेकर के ट्वेंटी के बीच में लाई करती है आपकी ग्रुप इंडेक्स की वैल्यू स्टूडेंट्स, ठीक है। नाउ अब ग्रुप इंडेक्स का आप वो भी देख लीजिए कि क्या ग्रुप इंडेक्स होना चाहिए। अगर जीरो से लेकर के वन अगर आपका ग्रुप इंडेक्स है, मैं इसको बोलूंगा गुड सॉइल।
गुड का मतलब है इसकी स्ट्रेंथ अच्छी है, इसकी इनकम्प्रेसिबिलिटी बहुत अच्छी है, इसकी इसकी ड्यूरेबिलिटी बहुत अच्छी है, राइट। तो that is the meaning of group index. अगर टू से लेकर के फोर के बीच में लाई करता तो मैं इसको बोलूंगा फेयर, मतलब ठीक है, करने को कर सकते हो, नहीं करने को मत करो। अगर फाइव से लेकर नाइन के बीच में लाई करता है, इसको मैं बोलूंगा पुअर, अच्छी सॉइल नहीं है, इसको आप हाईवे में इस्तेमाल मत कीजिए। और अगर दस से लेकर के बीस के बीच में लाई करेगा, इसको मैं बोलूंगा वेरी पुअर, इसको तो कभी मत करो इस्तेमाल, बहुत ही खराब है, राइट। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका? Option number two is the correct answer. Group index की जो मैक्सिमम वैल्यू होती है वो ट्वेंटी होती है और मिनिमम वैल्यू उसकी जीरो हो सकती है। आगे बढ़ते हैं, Question number twenty eight, seepage failure on earth filled dam is due to. अब देखिए, मान लो कि आपके पास ये अर्थ फील्ड डैम है, इसमें जो सीपेज जो फेलियर होता है किसकी वजह से होता है? Number one toe erosion, number two wave erosion, number three gullying, number four slowing. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इरिगेशन में भी क्वेश्चन पढ़ाया जाता है, अदरवाइज आप इसको जियोटेक में भी पढ़ सकते हो। बताइए इसका जवाब क्या होगा, ट्राई कीजिए, एनीवन ट्राई कीजिए स्टूडेंट्स। कोई बी बोल रहा है, हाँ ओके, कोई थ्री बोल रहा है इसका, गलिंग बोल रहा है, कोई इसको क्या बोल रहा है इसका, गलिंग बोल रहे हैं, ओके, और कोई ट्राई कीजिए, ट्राई कीजिए, कोई वन। देखिए स्टूडेंट क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए। Seepage failure on earth filled dam is due to what? Number one toe erosion. देखिए टो इरोजन तो नहीं होता, वेव इरोजन भी कोई है नहीं है। एक है आपका गलिंग और एक है आपका स्लोइंग, इन दो में कंफ्यूजन हो सकता है। पहले समझते हैं कि ये स्लोइंग क्या है। मान लो कि स्टूडेंट्स ये आपका जो है एकदम पूरा पानी यहाँ पे ग्रेविटी डैम में भरा हुआ है। धीरे धीरे क्या होता है, जब पानी का हल्का हल्का यहाँ पे स्टूडेंट्स आपका सीपेज होता है आपका इसके बॉडी के अंदर से या बॉडी के नीचे से भी, तो जो डाउन स्ट्रीम फेस होता है इसका वो पूरा सैचुरेट हो जाता है। सैचुरेट होने की वजह से क्या होता है, जो सॉइल होती है डाउन स्ट्रीम फेस पे बहुत ही ज्यादा क्या हो जाती है, बहुत ज्यादा सॉफ्ट हो जाती है। सॉफ्ट होने की वजह से लेटस से मान लो कि हल्की सी फेल हो गई, मान लो कि इतनी स्लोप इसकी फेल हो गई, इस स्लोप के फेल होने की वजह से क्या होगा स्टूडेंट्स, ये जो आपका जो वर्टिकल जो बन गया है स्लोप, ये और ज्यादा अनस्टेबल होगा और ये भी फेल हो जाएगा, ये भी फेल हो जाएगा, ये भी फेल हो जाएगा और ये पूरा डैम जो है इस तरह से आपका कोलैप्स हो जाएगा। That is what is called as a slowing. तो बेसिकली जो सीपेज फेलियर होता है ना अर्थ फील्ड डैम्स में, देखिए अर्थ फील्ड डैम्स में इसका जो मेन रीजन है दैट इज द स्लोइंग। तो option number 4 is the correct answer, ठीक है। इसमें जो मेन कंफ्यूजन हो सकती है वो गलिंग में और आपकी स्लोइंग में हो सकती है, बिकॉज जो आपका गलिंग है ये इनसाइड भी हो सकता है आपका गलिंग, और गलिंग जो है आपका वो नीचे से भी आपका हो सकता है, लेकिन जो स्लोइंग है आपका ये फेस के ऊपर आपका स्लोइंग होगा उसमें, राइट। तो स्लोइंग का जो मेन रीजन है वो है आपका सीपेज। गलिंग जो है आपके पाइपिंग की वजह से होती है, with the help of piping क्या होता है नीचे गलिंग बन जाती है और वहां से फिर आपका पाइपिंग फेलियर होता है आपका, ठीक है। लेकिन slowing is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 29 क्या बोल रहा है आपको question? Question is saying that, एक सेकंड रुकिए, हाँ, raft foundation are generally preferred to when they are required for individual footing is more than number 1 25% of the total area, 30% of total area, 40% of total area या 50% ऑफ टोटल एरिया। बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए स्टूडेंट्स, बहुत इजी क्वेश्चन, एनीवन। आप राफ्ट फाउंडेशन को कब इस्तेमाल करते हो? एक तो है कि जब बहुत ही लो बियरिंग कैपेसिटी हो सॉइल की तब इस्तेमाल करते हैं। एरिया के टर्म्स में आप जरा बताइए कि एरिया के टर्म्स में आप कब इस्तेमाल करोगे राफ्ट फाउंडेशंस को, ट्राई कीजिए स्टूडेंट्स। 4, 40%, अक्षय राणा बोल रहे हैं 50%, डी डी डी, बिल्कुल सही student, option number D is the correct answer. जब भी आपका एरिया जो है आपका इंडिविजुअल फुटिंग का जब भी 50% और टोटल एरिया से ज्यादा हो जाए, then what do we do is that we go for the raft foundation. ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम्स में पूछा गया और बच्चों को पता नहीं होता राफ्ट फाउंडेशन का। एक तो जब सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी कम हो तब भी आप राफ्ट फाउंडेशन का इस्तेमाल कर सकते हो, राइट। इसके अलावा अगर आपके पास डिफरेंशियल सेटलमेंट की प्रॉब्लम हो या डिफरेंशियल सेटलमेंट के चांसेस हो तब भी आप राफ्ट फाउंडेशन का इस्तेमाल कर सकते हो। राफ्ट फाउंडेशन क्या होती है, बहुत बड़ा सा आप एक थिक कंक्रीट का स्लैब बना देते हो, that is what the raft foundation is all about, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, question number 30, skin frictional resistance along a pile. Let us say ये मान लो कि ग्राउंड लेवल है आपका, ये आपकी पाइल है, राइट। इस पे जो स्किन फ्रिक्शन रेजिस्टेंस जो होता है आपका, it is provided by the number 1 relative settlement of the pile, relative settlement of the soil, relative settlement of the pile and the soil, या angle of repose of the soil. बताइए इसका आंसर क्या होगा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ट्राई कीजिए everyone, try to give me the answer. बताइए everyone whosoever is watching the lecture, आपको 1% भी समझ में आ रहा है स्टूडेंट्स, फटाफट आप लाइक कर दीजिए, बिकॉज आपका रिस्पॉन्स जो है ना काफी मैटर करता है हम लोग के लिए ना।
B B B, relative settlement of the soil, कोई बोल रहा है इसका 4, angle of repose of soil, और कोई कोई 2 बोल रहा है, कोई 1 बोल रहा है। देखिए स्टूडेंट, इस क्वेश्चन में काफी ज्यादा कंफ्यूजन रहती है, ठीक है, समझते हैं जरा। ये फ्रिक्शन पाइल क्या है स्टूडेंट्स, ये स्पेशल पाइल है जो कि साइड का जो फ्रिक्शन है उसकी वजह से आपकी जो उसकी वजह से आपको लोड को रेजिस्ट करती है, that is what is called as a friction pile. Now skin friction resistance along a pile is provided by the, ये देखो कब होता है, ये सॉइल के सेटलमेंट होने की वजह से नहीं होता है। जब पाइल के ऊपर लोड पड़ेगा तो मान लो कि ये आपकी पाइल है, पाइल के ऊपर पाइल कैप हो गया आपका, पाइल कैप के ऊपर जब लोड पड़ेगा तो जब पाइल जब नीचे जाने का ट्राई करेगा उसकी वजह से फिर यहां पे आपको स्किन फ्रिक्शन रेजिस्टेंस आपको दिखेगा, ठीक है ना। ये नेगेटिव स्किन फ्रिक्शन अलग है, ये स्किन फ्रिक्शन अलग है। तो कब दिखेगा, जब पाइल नीचे जाएगी, तो जब रिलेटिव सेटलमेंट होगा पाइल का तब जाकर के आपको जो है skin friction resistance along the pile आपको दिखेगा। Option number 1 is the, अगर पाइल जाएगी ही नहीं, पाइल खड़ी है, मान लो कि let us से पाइल है, ये सॉइल है, राइट, अगर ये पाइल अंदर ही नहीं जा रही है तो कौन सा फ्रिक्शन रेजिस्टेंस, ये तभी होगा ना जब पाइल के ऊपर लोड लगेगा, तभी तो आपको फ्रिक्शन रेजिस्टेंस महसूस होगा आपको। I hope आपको समझ में आ रहा है। Option number 1 is the correct answer, ठीक, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 31, मैकेनिकल स्ट्रेनिंग, इसका मेरे को नाम आज तक लेना नहीं आया, स्क्यूमुत्जे, पता नहीं जो भी है, स्क्यूमुत्जे जो भी है, ठीक है, समझ जाओ वो क्या है, वो जो पतली जो लेयर बन जाती है स्लो सैंड फिल्टर के ऊपर, जिसको हम लोग बाद में निकालते भी हैं, that is called स्क्यूमुत्जे, राइट। थर्ड है आपका सेडिमेंटेशन एंड फ्लॉक्यूएशन, फोर्थ है आपका electrolytic chamber. The process of filtration are, बताइए इसका आंसर क्या होगा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। स्क्यूमुत्जे है ना, जो भी है, आपको भी इसका नाम लेने में बड़ी वो दिक्कत होती होगी, लेकिन नाम देख के समझ जाते हो कि इसका मतलब क्या है, वो जो थिक लेयर जो बन जाती है। फोर, फोर, ओके, और कोई और क्या बोल रहे हैं, प्रोसेस ऑफ फिल्टरेशन, इसमें से कौन कौन से जो है फिल्टरेशन के प्रोसेस है। नंबर 1 मैकेनिकल स्ट्रेनिंग, फिर आपका स्क्यूमुत्जे, फिर आपका सेडिमेंटेशन एंड फ्लॉक्यूएशन, फिर आपका इलेक्ट्रोलाइटिक चैम्बर। और कोई कौन कौन से स्टूडेंट्स में आपके फिल्टरेशन के प्रोसेस, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है।
ए बिल्कुल सही, option number 3 is the correct answer. Mohammad Ejaz, बहुत बढ़िया, सारे के सारे हैं इसमें, राइट। इसमें आपका मैकेनिकल स्ट्रेनिंग भी है, स्क्यूमुत्जे भी है, आपका फिल्टरेशन, सेडिमेंटेशन, फ्लॉक्यूलेशन भी आपका इलेक्ट्रोलाइटिक चैम्बर भी है, right. The process of filtration are option number 3 is the correct answer. खत्म, आगे बढ़ते हैं। Question number 32, which of the following is the correct sequence of the slow sand filter, rapid sand filter, pressure filter in the decreasing order of their filtration? Decreasing मतलब सबसे कम फिल्ट्रेशन किसका है, वो सबसे बाद में आएगा, ठीक है ना स्टूडेंट्स। बताइए, try to give me the answer students, everyone whosoever is watching the lecture, everyone. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ट्राई कीजिए, इजी क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन, ट्राई कीजिए everyone. Swapan Biswas, Ashish Singh, Saurabh Kumar, whosoever is watching the lecture, try कीजिए स्टूडेंट्स एवरीवन। अगर आपको 1% भी समझ में आ रहा है तो फटाफट लाइक कर दीजिएगा। अक्षय राणा ए बोल रहे हैं, राहुल पटेल 1 बोल रहे हैं, आशीष सिंह जो है सी बोल रहे हैं। देखिए स्टूडेंट्स, पहले तो आपको पता होना चाहिए कि slow sand filter, rapid sand filter का, प्रेशर फिल्टर का होता कितना है। देखिए पहले मैं बात करता हूं जरा स्लो सैंड फिल्टर की। S S F, S S F का फुल फॉर्म क्या हुआ? Slow sand filter. इसका जो रेट ऑफ फिल्ट्रेशन होता है आपका 100 से लेकर के 200, right, litres per hour per metre square. ये तो आपका हो गया स्लो सैंड फिल्टर का। अब जरा बात करते हैं आरएसएफ की। आरएसएफ का फुल फॉर्म क्या है? रैपिड सैंड फिल्टर। इसका आपका होता है 3000 से लेकर के 6000 litres per hour per metre square, right. इसके अलावा स्टूडेंट्स आपका है प्रेशर फिल्टर। प्रेशर फिल्टर, तो प्रेशर फिल्टर का कितना होगा स्टूडेंट्स? अप्रोक्सीमेटली आपका 6000 से लेकर के 6000 से 15000, 15000 litre per hour per metre square, ठीक है। तो ये तीन है आपके। अब देखिए जरा सबसे ज्यादा है pressure sand filter, sorry pressure filter का, सैंड बोल रहा हूं, प्रेशर फिल्टर का, इसको एस को हटा देते हैं। उसके बाद है आपका रैपिड सैंड फिल्टर का, और उसके बाद है आपका स्लो सैंड फिल्टर का। तो ये आपका सीक्वेंस आ गया, बोले तो 3 सबसे ज्यादा, फिर 2 सबसे, उसके बाद, उसके बाद फिर 1। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसमें? Option number 1 is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। Question number 33, Imhoff tank results in dash removal of solids and dash removal of BOD. कितना परसेंट बीओडी और कितना परसेंट इसमें सॉलिड रिमूव हो जाता है इमहॉफ टैंक में? बताइए स्टूडेंट्स का आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अगेन एनवायरनमेंट में मैक्सिमम क्वेश्चंस आपको रट्टे वाले मिलेंगे। अगर आपने रट्टा मारा हुआ तो अच्छी बात है, नहीं मारा तो क्या कर सकते हैं, कितने भी कंसेप्ट क्लियर कर लो, क्वेश्चन नहीं कर पाओगे।
अच्छा एक चीज और, कभी-कभी ये भी पूछ लेता है कि कौन सा ऐसा टैंक है जिसमें अपर पोर्शन जो है एरोबिक कंडीशन होता है और लोअर पोर्शन जो है एनारोबिक कंडीशन होता है। तो आपका जवाब होगा इमहॉफ टैंक। इमहॉफ टैंक में जो अपर पोर्शन है स्टूडेंट्स आपका, ये एरोबिक कंडीशंस को जनरेट करता है, जो लोअर पोर्शन है आपका ये एनएरोबिक कंडीशंस को जनरेट करता है, ठीक है ना। कभी-कभी एग्जाम में पूछ लेता है कि कौन, किसमें कौन सा ऐसा टैंक है जिसमें अपर पोर्शन एरोबिक होता है, लोअर पोर्शन आपका एनारोबिक होता है। ये टू स्टोरी टैंक होता है आपका इमहॉफ टैंक। बताइए, कोई ए बोल रहा है, कोई बी बोल रहा है, बिल्कुल सही स्टूडेंट्स, रट्टे वाला क्वेश्चन है एकदम। तो इमहॉफ टैंक जो है 60 से 65% सॉलिड्स को रिमूव करता है एंड 30 से 40% जो है बीओडी को रिमूव करता है। Option number 2 is the correct answer. क्या कंसेप्ट है? कोई कंसेप्ट नहीं है, रट्टा मार लेना, एक्सपेरिमेंटली पता चला है कि इतना ये रिमूव करता है। Option number 2 is the correct answer. Question number 34, acceptable colour, acceptable outdoor noise level in decibels in urban residential area कितना होता है? अगेन रट्टा वाला क्वेश्चन, क्या कंसेप्ट है? कुछ नहीं है। जो भी आपका एनवायरमेंटल मिनिस्ट्री ने जो लॉज बनाए हुए हैं उसमें एक्सेप्टेबल लिमिट एक दी हुई है आउटडोर और इंडोर के लिए, तो ये आउटडोर रेजिडेंशियल एरिया का आपसे पूछ रहा है, बताइए इसका आंसर क्या होगा एवरीवन। सी, सी बोलो तो 35 से 45, और कोई? 34 का सी, बिल्कुल सही स्टूडेंट, रटने वाला क्वेश्चन है। Option number 3 is the correct answer, 35 से 45। मैं हमेशा अपनी क्लास में भी बोलता हूं स्टूडेंट्स, अगर आपने कभी मेरी लाइव क्लास अटेंड करी हो, देखिए सिविल एक ऐसी ब्रांच है जिसमें कि आप सब कुछ देख सकते हो, सब कुछ आपकी आंखों के सामने है। कंक्रीट आप जो है साइट पे जाके देख सकते हो, ब्रिक वर्क आप साइट पे जाके देख सकते हो, एनवायरनमेंट में सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट आप साइट पे जाके देख सकते हो, जो एसटीपीज होते हैं हमारे पास। लेकिन एग्जाम में प्रॉब्लम क्या आ जाती है कि एग्जाम में क्वेश्चन से ऐसे पूछता है कि जो रटने वाले होते हैं। तो आपने भी महसूस किया होगा जब आप civil engineering में तैयारी करते हो किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की, तो आपको रटना बहुत पड़ता है, राइट। अब कुछ बच्चे बोलते हैं कि सर मुझे ना कंसेप्ट बता दो, कंसेप्ट। अरे कंसेप्ट तो आपको बता देंगे मेरे भाई, लेकिन अल्टीमेटली एग्जाम में अगर आप सिर्फ कंसेप्ट लेकर के जाओगे, आप बोलोगे मैं रट्टा नहीं मारूंगा, मैं तो कंसेप्ट क्लियर करूंगा, तो एग्जाम में जब मुंह बना के बाहर निकलोगे ना कि ये मेरे साथ क्या हुआ, तो फिर आपको वहां समझ में आएगा रटना कितना इंपॉर्टेंट है। कुछ बच्चे बोलते हैं ना मैं रटता नहीं हूं, मैं तो भाई कंसेप्ट क्लियर करता हूं। देखिए स्टूडेंट्स, अल्टीमेटली आपका एग्जाम क्लियर होना बहुत इंपॉर्टेंट है। कंसेप्ट है या नहीं वो अलग बात है, बट एग्जाम क्लियर करना इंपॉर्टेंट है आपका। और वो अल्टीमेटली सिविल में जो अभी तक मेरा एक्सपीरियंस है वो रटने से ही आता है। ऐसी छोटी छोटी वैल्यूज आपको उठा के पूछ लेता है ना एग्जाम में कि कंसेप्ट क्लियर करते रह जाओगे और रट्टा नहीं मारोगे तो नहीं होगा। कंसेप्ट क्लियर करना इज इंपॉर्टेंट, ठीक है, लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपको वो वैल्यूज, वो फॉर्मूले याद होना। मैंने अपने पिछले 8-10 साल के करियर में ऐसे ऐसे बच्चे भी देखे हैं जिनके कंसेप्ट कुछ ज्यादा खास नहीं थे। कुछ पूछो कि अच्छा एंगल पे आएगी गाड़ी तो क्या टकराएगी तो क्या मोमेंटम, कुछ नहीं पता उनको, लेकिन फॉर्मूला पूछो तुरंत बता देंगे और सिलेक्शन लेके ए और जेई बने बैठे हैं।
ठीक है। अगेन डिपेंड करता है कि आपको क्या करना है, आपको कंसेप्ट क्लियर करो अच्छी बात है, लेकिन अल्टीमेटली आपको फॉर्मूले का रट्टा और वैल्यूज का रट्टा मारना पड़ेगा आपको, being in a civil engineering department, ठीक है, being in a civil engineering branch, याद रखिएगा, this is what my experience is all about. बहुत बच्चे देखे हैं सर मेरा कंसेप्ट बहुत अच्छा है सर, और एग्जाम में जब निकलेगा ना, एग्जाम देखे तो ऐसा मुंह रहेगा पता नहीं क्या देख के आ गया, राइट, कौन सी हाउसफुल फोर देख के आया जैसे कि कौन सी मूवी देख ली इसने, ठीक है। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, question number 35, which of the following statement is correct? बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए, पढ़िए इसको, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है सही है। Number 1, closed contours with higher values inwards represent a depression. Closed contour lines crossing a valley have higher values on the convex side. Profile leveling is done for determining the contours. The horizontal and vertical scales in a longitudinal section are generally equal. Simple question है, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए एवरीवन। इजी क्वेश्चन है स्टूडेंट, बताइए क्या होगा इसका answer. Closed contours with higher values inward represent depression, एकदम गलत बात है। अगर इनवर्ड की तरफ अगर ज्यादा वैल्यूज होंगी तो वो हिल को रिप्रेजेंट करता है, तो गलत है। Close the contour lines crossing a valley, जो वैली को क्रॉस करती हैं, have higher values on the convex side, अच्छा क्वेश्चन है। Profile levelling is done for determining the contours, गलत है, प्रोफाइल लेवलिंग नहीं करते हैं, गलत है। Horizontal and vertical scales in a longitudinal section are generally equal, जी नहीं, हॉरिजॉन्टल स्केल अलग होती है आपके पास और जो लॉन्गिट्यूडनल स्केल है आपके पास वो आपकी अलग होती है स्टूडेंट, ठीक है। अब देखते हैं जरा, बात करते हैं क्वेश्चन ऑप्शन नंबर 2 की। The contour lines crossing a valley, तो वैली की कंटूर लाइंस कैसे बनती हैं आपके पास, कुछ समवॉट लाइक दिस, वैली की जो कंटूर लाइंस है आपके पास, राइट, इसमें जो हायर वैल्यूज होती हैं आपके पास, ये कॉन्वेक्स साइड की तरफ आपके पास हायर वैल्यूज होती हैं। ये मान लो कि 100 है आपका, ये आपका 95 है आपका, ये आपका 90 है, तो option number 2 is the correct answer. बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। Question number 36, the instrument used to compute area of irregular shape marked on paper is known as what? Passometer, planimeter, pantograph या पेडोमीटर। एक बार एसएससी जेई के ऊपर यहां से न्यूमेरिकल भी पूछा गया इस इंस्ट्रूमेंट के ऊपर, इस इंस्ट्रूमेंट का एक फॉर्मूला भी होता है, वहां से एक बार एसएससी जेई में न्यूमेरिकल भी पूछा गया है, ठीक है। बट बताइए इसका आंसर क्या होगा? इरेगुलर एरिया कैलकुलेट करने के लिए आप किस इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करते हो, बताइए कीजिए। सर इस समय की क्लास का टाइमिंग क्या है? 10 से 12, सैटरडे संडे आपकी जो क्लास होगी दोनों टाइम पे, एक आपकी क्लास होगी सैटरडे को और एक आपकी क्लास होगी कल के दिन मतलब संडे को, दोनों का टाइम एक है, 10 बजे से लेकर के 12 बजे तक, 10 से 12 तक, सुबह 2 घंटे की क्लास होगी बस। बताइए इसका आंसर क्या होगा? प्लेनीमीटर, प्लेनीमीटर, और कोई सिंपल क्वेश्चन है स्टूडेंट, बताइए इसका आंसर क्या होगा?
बिल्कुल सिंपल है स्टूडेंट्स आपका planimeter. Option number two is the correct answer. SSC JE में इसका एक फॉर्मूला होता है, वहाँ से कोई न्यूमेरिकल भी पूछा गया है प्लेनीमीटर के ऊपर। आगे बढ़ते हैं। Question number 37, the last reading from a level before changing its place is called as. Let us say मान लो कि आप लेवलिंग कर रहे हो, राइट, तो जो आप लास्ट रीडिंग लोगे ना इंस्ट्रूमेंट को शिफ्ट करने से पहले, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? Last reading from a level before changing its place. मान लो कि आपने यहाँ पे लिया, राइट, और ये आपने लास्ट रीडिंग यहाँ पे लिया और फिर आपने ये किया और फिर आपने ये पहला रीडिंग लिया, तो इस लास्ट रीडिंग को हम लोग क्या बोलते हैं? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। B B B B B B, और कोई कोई बी बोल रहा है, कोई ए बोल रहा है, 37 का बी बैक साइड, और कोई ए, बिल्कुल सही, A is the correct answer. देखो लास्ट रीडिंग, ये जो आपने लास्ट रीडिंग यहां पे ली है ना, इसको बोलते हैं हम लोग फोर साइट। उसके बाद आपने स्टेशन को चेंज किया और जो पहली रीडिंग लोगे इसको बोलेंगे बैक साइट। तो लास्ट आपका फोर साइट है आपका, लास्ट आपका फोर साइट है आपका, और फर्स्ट आपका बैक साइट है आपका, first is the back sight. तो लास्ट की बात कर रहा है, लास्ट रीडिंग, तो आपका foresight, option number one is the correct answer. और जो बीच की साइट्स होती है उनको इंटरमीडिएट साइट्स बोलते हैं। Question number 38, in a vertical photograph relief displacement is always radial from the, ये आपका क्वेश्चन आ गया है किसमें से, आपका फोटोग्रामेट्री से। बताइए इसका जवाब क्या होगा, ट्राई कीजिए। ये रिलीफ डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, एनीवन ट्राई कीजिए स्टूडेंट्स, ट्राई कीजिए, बताइए। 38 का डी बोल रहे हैं राहुल, और कोई? अक्षय राणा ए बोल रहे हैं, ए बोले तो आइसो सेंटर, और कोई? देखिए स्टूडेंट मैं एक काम करता हूं, लेट अस से आपके पास यहां पे एक कैमरा है या कैमरे का फोकल पॉइंट ये ओ है आपका। मान लो कि यहां पे कोई बॉडी है आपके पास या कोई टावर है, मान लो कि ट्रांसमिशन टावर है आपके पास। इस टावर का आपने ऊपर वाला व्यू लिया, ऊपर के पॉइंट का, इस टावर का लेट अस से आपने नीचे के पॉइंट का आपने व्यू लिया, ये आपने पॉइंट का व्यू लिया, राइट। ये मैं एक यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करता हूं जो कि अर्थ से एकदम ग्राउंड से पास करेगी, परपेंडिकुलर मैंने ड्रॉप किया। नाउ स्टूडेंट्स, इस टावर का ये जो ऊपर वाला पोर्शन है, लेट अस से वो इस परपेंडिकुलर से मान लो कि आपके आर डिस्टेंस पे दूर है, और ये जो लोअर वाला पोर्शन है ये आपके are not पे दूर है। जो रिलीफ डिस्प्लेसमेंट होता है ये आपका आर माइनस are not होता है, और ये कहां से कैलकुलेट किया जाता है? प्रिंसिपल पॉइंट से कैलकुलेट किया जाता है। Option number four is the correct answer. ये जो बीच का जो डिस्टेंस आपका बचा है ये है आपका क्या, this is what is called as a relief displacement. Relief displacement को निकालने का फॉर्मूला भी होता है। मान लो कि इसकी हाइट है आपकी स्मॉल एच, इसकी हाइट है मान लो कि आपकी कैपिटल एच, तो अब यहाँ पे सिमिलर ट्राइंगल का फॉर्मूला लगा करके relief displacement that is equal to R into small h divided by capital H, वहां से भी आप इसको निकाल सकते हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
Next question, question number 39, the rise in the maximum flood level upstream of the weir caused due to construction of the weir across the river is called as. मान लो कि ये आपने कोई वियर बना दिया और यहाँ पे क्या होगा, पानी का लेवल अब धीरे धीरे बढ़ जाता है, इस टाइप से पानी का लेवल हो जाता है, बढ़ जाता है, राइट। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, atmospheric water level, efflux, piezometer water level या फिर पॉन्ड लेवल। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ये आपको ब्रिज में भी देखने को मिलता है। मान लो कि ये एबटमेंट है आपके पास ब्रिज की, ये एबटमेंट है, ये आपने ब्रिज के यहाँ पे पियर्स लगाए हुए हैं, पिलर्स लगाए हुए हैं, तो इसकी वजह से क्या होगा, इनके बीच में ना पानी का लेवल थोड़ा सा बढ़ जाता है, राइट। मान लो कि ब्रिज है आपका, ब्रिज के ऊपर गाड़ी वाड़ी चल रही है, ये ब्रिज की डेक है, इसके ऊपर गाड़ी चल रही है, राइट। तो इसकी वजह से पानी का लेवल बढ़ जाता है, because area of cross section जब कम होगा तो हाइट बढ़ जाएगी, ठीक है। तो बताइए इसको क्या बोलते हैं, बहुत ही simple question, anyone try to give me the answer. Efflux, efflux बिल्कुल सही students, efflux is the correct answer, बहुत बढ़िया, option number 2 is the correct answer. दिल जले is here, अरे क्या बात है, दिल जले आगे गया, हम्म, बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question is question number 30, which of the which of these cannot be a cause of water logging in canals? Canals में जो वाटर लॉगिंग होती है स्टूडेंट्स, इसमें से कौन सा उसका कॉज नहीं है? Number 1, right, adequate surface drainage, over and intensive irrigation, impervious obstruction या सबमर्जेंस ड्यू टू फ्लड्स। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्या मतलब नॉर्मल क्वेश्चन है, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। एनीवन? ए ए ए, बहुत ही सिंपल। देखिए students, which of these can not be cause for water logging in canal, समझिएगा। पहले मैं चलता हूं सबमर्जेंस ड्यू टू फ्लड। अगर मान के चलिए कि फ्लड की वजह से अगर आपका पूरा लैंड जो है पानी से एकदम सबमर्ज हो गया है, तो ऑब्वियसली बात है कि भाई वाटर लॉगिंग तो होगी होगी। वाटर लॉगिंग मतलब कि पानी जमीन के अंदर नहीं जा पा रहा, सॉइल एकदम सैचुरेट हो चुकी है या जमीन के अंदर इतने सॉल्ट्स प्रेजेंट है कि पानी पेनिट्रेट नहीं कर पा रहा, तो ये तो उसका रीजन होगा ही होगा, ठीक है। तो ये आपका रॉन्ग आंसर हो गया। इंपरवियस ऑब्स्ट्रक्शन, अगर आपकी सॉइल जो है इंपरवियस है तो नीचे पानी नहीं जाएगा, पानी नहीं जाएगा तो क्या हो जाएगा, वाटर लॉगिंग हो जाएगी आपके पास, ये भी गलत आंसर है आपका, राइट। ओवर एंड इंटेंसिव, अगर आप बहुत ज्यादा इरिगेशन कर देते हो आप, राइट, आपको बोला जाए कि भैया मेरे को जो है सिर्फ मेरी जो इंटेंसिटी ऑफ इरिगेशन है वो 70% होनी चाहिए, आप उसको 105%, 120%, 130% अगर आप कर देते हो तो ऑब्वियसली बात है कि आपकी वाटर लॉगिंग होगी होगी, गलत है आपका। एडिक्वेट सरफेस ड्रेनेज, अगर आपने प्रॉपर स्लोप दिया हुआ है, अगर आपने प्रॉपर पाइप्स वगैरह बिछाए हुए हैं जो कि एक्स्ट्रा पानी को बाहर ड्रेन आउट करते हैं, उसकी वजह से आपकी वाटर लॉगिंग नहीं होती है। So can not be a cause, option number 1 is the correct answer. Adequate surface drainage अगर आप देते हो वो वाटर लॉगिंग को कम करता है, ना कि बढ़ाता है। Option number 1 is the correct answer, ठीक है।
Question number 41, when rain or drizzle comes in contact with cold ground at around 0 degree Celsius, the water drops freeze to form an ice coating. इस आइस कोटिंग को क्या बोलते हैं? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। ग्लेज है, ड्रिजल है, हेल है कि स्लीट है? बहुत सिंपल क्वेश्चन, बताइए एवरीवन। इंपरवियस ऑब्स्ट्रक्शन का मतलब है कि मान लो कि ग्राउंड के नीचे कोई क्ले की लेयर आ गई या कोई रॉक की लेयर आ गई, तो रॉक के अंदर से या क्ले की जो क्ले की लेयर के अंदर से तो पानी नीचे नहीं जाएगा, या जाएगा तो बहुत ही कम रेट से जाएगा, तो एक तरह से वो आपका इंपरवियस ऑब्स्ट्रक्शन की तरह काम करेगा, ठीक है, या इंपरवियस लेयर की तरह काम करेगा। बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। ओके, 41 का बी, ड्रिजल। नहीं, ड्रिजल तो जो हल्की हल्की बूंदें गिरती है उनको ड्रिजल बोलते हैं, तो ड्रिजल तो इसका आंसर हो ही नहीं सकता। ये बोलता है कि जब रेन या ड्रिजल ग्राउंड के कांटेक्ट में आती है तो वो जम जाती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उसको ग्लेज बोलते हैं। That is called the glaze students. मान के चलिए कि ऊपर से हल्की सी बारिश हो रही है और ग्राउंड एकदम ठंडा है, तो ठंडे ग्राउंड पर जब हल्की सी बारिश पड़े तो बर्फ में कन्वर्ट हो जाती है, इसको हम लोग क्या, this is called the glaze. Option number 1 is the correct answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, question number 42, the reaction time of driver considered for calculating the stopping sight distance SSD and overtaking sight distance या passing sight distance OSD are। बताइए, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। याद रखना, ओवरटेकिंग करते टाइम ड्राइवर ज्यादा अलर्ट होता है, तो ज्यादा अलर्ट होगा तो रिएक्शन टाइम कम हो जाता है, ठीक है। बताइए, बस मैंने आपको हिंट दे दिया है। स्वपन विश्वास जी बोल रहे हैं 1, 42 का डी, क्या बात है राहुल, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही स्टूडेंट्स। देखिएगा, अगर स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस आप निकालते हो तो उस टाइम पे जो PIEV theory होती है उसके हिसाब से आप जो रिएक्शन टाइम लेते हो वो 2.5 सेकंड लेते हो आप। ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस कैलकुलेट करते वक्त ड्राइवर ज्यादा अलर्ट होता है, सामने वाली गाड़ी को जब ओवरटेक करता है तो इंसान के दिमाग में चल रहा होता है, अच्छा मैं कब ओवरटेक करूं कब ना ओवरटेक करूं, ध्यान से देखता है, तो उस टाइम पे दिमाग ज्यादा अलर्ट होता है and that is why reaction time कम होकर कितना हो जाता है, 2 सेकंड हो जाता है। तो एसएसडी के लिए 2.5 सेकंड, ओएसडी के लिए 2 second. Option number 4 is the correct answer of this particular question. बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरी स्क्रीन पे। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन समझाने से पहले एक मैं आपको इंपॉर्टेंट बात बताता हूं। अरे थोड़ा पढ़ा रहे, थोड़ा प्रमोशन भी कर देते हैं, ठीक है। तो क्या है इंपॉर्टेंट बात स्टूडेंट्स, तो अगर आपको एई की प्रिपरेशन करनी है, राइट, अगर आप मेरे से एई पढ़ना चाहते हो civil engineering के सब्जेक्ट्स, तो हमने बैच लॉन्च किया है civil assistant engineer live coaching batch number 3 students. इस बैच के बहुत सारे benefits हैं, right, n number of benefits are there, जो कि मैं अभी आपको नहीं बताऊंगा, बताऊंगा टाइम लगेगा। ये पेड कोर्स है आपका, लेकिन आप ये कूपन कोड का इस्तेमाल करके Varun and capital of K का इस्तेमाल करके आप अपने लिए 20% का फ्लैट डिस्काउंट आप ले सकते हैं स्टूडेंट्स, राइट। आपको पीडीएफ नोट्स वगैरह सब यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा।
इसके अलावा अगर आपका टारगेट है किसी भी जेई एग्जाम को क्रैक करने का, तो आप जो है इस बैच में एनरोल करा सकते हैं। Civil junior engineer live coaching batch number 3 अभी चल रहा है बैच आपका। इस बैच के भी बहुत सारे benefits हैं। इस बैच में आप जो है कूपन कोड का इस्तेमाल करके Varun and capital of K 20% का डिस्काउंट आप अपने लिए ले सकते हैं। अगर आप चाहें तो स्टूडेंट्स आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, at the rate of Varun sir underscore Testbook. इस टेलीग्राम ग्रुप पे मैं आपको हर एक सेशन की पीडीएफ फाइल्स जो है प्रोवाइड कर दूंगा। अगर आप मेरे से कुछ डिस्कशन करना चाहते हैं ग्रुप पे तो वो भी आप कर सकते हैं, राइट। सो बहुत सारे benefits हैं इस ग्रुप को ज्वाइन करने के। Also students like share subscribe आप कीजिए फटाफट, बिकॉज आपका जो रिस्पॉन्स है वो काफी मैटर करता है। अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा आएगा तो फ्यूचर में आपके लिए मैं ज्यादा अच्छे और डिटेल्ड लेक्चर्स लेकर के आता रहूंगा। एंड स्टूडेंट्स ये है आपका टेस्ट बुक पास। एक टेस्ट बुक पास की मदद से आप जितने चाहो उतने मॉक टेस्ट आप दे सकते हो। टेस्ट बुक पास अप्रोक्सीमेटली पांच सौ रुपए का है, जो कि एक साल के लिए वैलिड है। अगेन इस टेस्ट बुक पास में भी अगर आप ये कूपन कोड का इस्तेमाल करते हो वी ए के पास कैपिटल में, तो आपको उस पर भी आपको थर्टी परसेंट का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। चलिए स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं, कुछ क्वेश्चंस को और सॉल्व करते हैं। नाउ स्टूडेंट्स अगला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे, question number 43, the shape of stop sign. अरे बाबा, ये तो अगर आपने नहीं भी पढ़ा ना तो आपने जब कभी देखा हो सड़क के ऊपर कि स्टॉप साइन का शेप क्या होता है, आप मुझे इसका आंसर दे सकते हो। लेकिन मुझे पता है कि आप सड़क पे चलते वक्त ये सब ध्यान नहीं देते हो। आपकी सड़क पे चलते वक्त निगाहें कहीं और, निशाना कहीं और होता है, ठीक है ना। बट फिर भी आप मुझे इसका जवाब दीजिए, इसका जवाब क्या होगा, ट्राई कीजिए एवरीवन। 43 का शेप क्या होती है इसकी स्टॉप साइन की? 43 का सी बोल रहे हैं, और कोई? कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना, है ना स्टूडेंट्स। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही स्टूडेंट। ऑक्टागोनल शेप का होता है आपका, आपने देखा होगा कुछ इस टाइप से होता है ना, इस टाइप से कुछ होता है इसमें, सपोज समवॉट लाइक दिस, इस टाइप से, इस पे बड़ा बड़ा लिखा होता है स्टॉप, तो ऑक्टागोनल शेप का होता है। Option number 3 is the correct answer. पूछता है एग्जाम में, ठीक है ना। इसके अलावा गिव वे साइन, उल्टा triangle, apex downwards, give way, ये भी पूछता है एग्जाम में। इसका एपेक्स डाउनवर्ड्स है, इसका एपेक्स या वर्टेक्स भी बोल देते हैं उसको, वर्टेक्स या एपेक्स डाउनवर्ड्स, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Question number 44, flakiness index and elongation index test is not applicable to aggregate size smaller than. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। कौन से साइज के एग्रीगेट्स के ऊपर एप्लीकेबल नहीं है फ्लेकीनेस इंडेक्स और elongation index? Proper highway materials का रटने वाला क्वेश्चन है। 6 पॉइंट समथिंग होता है, अब 6 पॉइंट समथिंग तो आपको आंसर मिल ही गया होगा, बट फिर भी इसका जवाब दीजिए।
Border white colour and black red, बिल्कुल सही, बैक रेड बिल्कुल सही। 44 का 6.3 बिल्कुल सही स्टूडेंट, अभी मैंने आपको जवाब दे दिया वैसे तो इसका, आप लोग समझदार होंगे तो आपको इशारा काफी होता है। 6.3 mm से अगर आपका साइज कम है तो उसके लिए आपका फ्लेकीनेस इंडेक्स और एलोंगेशन इंडेक्स आपका वैलिड नहीं होता। Option number 2 is the correct answer. Flakiness index में क्या करते हैं, एवरेज साइज को 0.6 से या फिर 3/5 से मल्टीप्लाई करते हैं, राइट। एलोंगेशन इंडेक्स के लिए हम लोग 1.8 से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, question number 45, loco yard is used for, जो लोकोमोटिव यार्ड होता है किसके लिए काम आता है? Number 1 servicing locomotive, saving power, reception, departure and sorting, या फिर ऑल ऑफ दीज। बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। रेलवे का क्वेश्चन है आपका। एनीवन, एनीवन, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। लोको यार्ड किस काम आता है? ट्राई कीजिए, ट्राई कीजिए students, waiting for your answer. All of these, अरे योगेंद्र मेहता जी अगर ऑल ऑफ दीज ऑप्शन में दिया हो ना, इसका मतलब ये नहीं कि हमेशा वही आंसर होगा, राइट। हाँ, आई होप ऑल, नहीं होप, होप से नहीं होता है सर, आप ही होप हो, आप ही तोप हो, है ना। नहीं, रिसेप्शन डिपार्चर बोल रहे हैं सिविल बॉय जी। देखिए जरा, जो लोको यार्ड है वहां पे जो लोकोमोटिव्स या जो ट्रेन के जो इंजन होते हैं उनकी सर्विसिंग होती है, राइट। तो option number 1 is the correct answer. Saving power के लिए कोई यार्ड नहीं है। रिसेप्शन, डिपार्चर एंड सॉर्टिंग के लिए मार्शलिंग यार्ड होता है, इसके लिए आपका होता है मार्शलिंग यार्ड। और मार्शलिंग यार्ड भी कई टाइप का होता है स्टूडेंट्स। कौन कौन से टाइप, टाइप का होता है आपका मार्शलिंग टाइप, सॉरी जो आपका मार्शलिंग यार्ड है, एक तो आपका हम्प यार्ड है, ग्रेविटी यार्ड, यहां पर मैं लिख देता हूं, एक आपका हम्प यार्ड होता है, हम्प यार्ड, एक आपका फ्लैट यार्ड होता है, आपका फ्लैट यार्ड, एक आपका ग्रेविटी यार्ड होता है। तो मार्शलिंग यार्ड भी अलग अलग टाइप का होता है, लेकिन जो लोको यार्ड होता है वो सिर्फ और सिर्फ लोकोमोटिव की सर्विसिंग के लिए इस्तेमाल होता है। Option number 1 is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, question number 46, which of the following constituent present in excess quantity <coughs> sorry changes the color of the brick from red to yellow? Simple question है, ब्रिक का कौन सा इसमें कंस्टिट्यूएंट अगर ज्यादा मात्रा में प्रेजेंट है तो ब्रिक को पीला बना देता है। आपने देखा हो कई बार ब्रिक्स ना पीली पीली सी आती है, तो वो किसकी वजह से होती है? बताइए आपका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए स्टूडेंट्स। बिल्कुल सही, hump, flat and gravity yard. 46 का डी बोल रहे आयरन पायराइट, मतलब जहां कलर आ गए वहां पे आयरन आ गए हैं, ऐसा भी है क्या?
देखिए मैक्सिमम बच्चे इसमें फंस गए। देखिए स्टूडेंट्स, अगर ब्रिक का कलर रेड से येलो आ जाए तो येलो का मतलब है कि आपका जो है स्टूडेंट्स उस वाले में लाइम स्टोन की वैल्यू बहुत ज्यादा है, लाइम स्टोन बहुत ज्यादा है। अब आप बोलोगे सर लेकिन कलर के लिए तो आयरन आयरन ही बोलते हैं, अगर आपके आयरन पायराइट की वैल्यू ज्यादा है तो आपका जो ब्रिक है ना वो रेड ब्लैक, राइट, या फिर उसको एक और नाम दिया जाता है that is also called as the, uh, red black या फिर ब्लू ब्लैक, ब्लू ब्लैक, ये आपका कलर जो है ब्रिक का चेंज हो जाता है अगर आयरन पायराइट ज्यादा है। यहां पे येलो पीला यूज किया गया तो पीली ब्रिक तब बनती है अगर उसमें लाइमस्टोन की वैल्यू ज्यादा होती है। Option number 3 is the correct answer. ठीक, आगे बढ़ते हैं। Question number 47, if sea water is used in concrete mixing it leads to dash in PCC. अगर आप समुद्र के पानी को जो है पीसीसी बनाने में इस्तेमाल करोगे तो क्या होगा? Number 1, expansion of material in the concrete, corrosion of steel, efflorescence होगा या reaction with the reactive aggregate. अच्छा क्वेश्चन है, राइट, अच्छा क्वेश्चन है, बताइए इसका आंसर क्या होगा। ट्राई कीजिए, ट्राई कीजिए स्टूडेंट, ट्राई कीजिए। सी एफ्लोरेसेंस, और कोई सी बोल रहे हैं, और कोई सी बी। देखिए बड़ा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है ये, है ना, it is a very confusing question. C C C, सब लोग सी बोल रहे हो, एफ्लोरेसेंस होगा। If sea water is used in concrete mixing it leads to dash in the PCC. देखिए स्टूडेंट्स, एफ्लोरेसेंस तो तब होता है आपका, राइट, जब आपका जो है कंक्रीट जब आपका पूरा जम गया है आपका, राइट, उसके बाद आपका एफ्लोरेसेंस। ये क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, if sea water is used in concrete mixing की बात कर रहा है, ये बाद की बात नहीं कर रहा है, एक साल बाद दो साल बाद क्या होगा। एफ्लोरेसेंस तो बाद में होता है ना, कंक्रीट जब सेट आपका जमने लग जाता है उसके बाद फिर आपका एफ्लोरेसेंस सॉल्ट जो बाहर निकलता है। ये क्या बोल रहा है क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो। If sea water is used in concrete mixing, ये मिक्सिंग के टाइम की बात कर रहा है, इट लीड्स टू व्हाट। समझ रहे हो क्वेश्चन? मतलब देखो आपको क्वेश्चन में कभी-कभी लैंग्वेज में भी फंसा देता है। कंक्रीट मिक्सिंग करते के टाइम अगर आप सी वाटर का इस्तेमाल करते हो तो उस टाइम पे आपका जो है क्या असर होता है, ये आपसे पूछ रहा है बेसिकली। तो बेसिकली होता क्या है स्टूडेंट्स आपका, अगर मिक्सिंग के टाइम पे अगर आप सी वाटर का इस्तेमाल करते हो तो ये जो है जो रिएक्टिव एग्रीगेट्स होते हैं, तो रिएक्टिव एग्रीगेट्स के साथ जो है आपका रिएक्शन करके कुछ आपका और ही एग्रीगेट बन जाएगा या फिर आपका एग्रीगेट का जो है डिटोरिएशन हो जाएगा, एनीथिंग कैन हैपन। लेकिन जो सॉल्ट वाटर है, जो सी वाटर है आपका, ये रिएक्ट करेगा, ठीक है। इसके अलावा सी वाटर की एक खास बात और है, सी वाटर क्या करता है स्टूडेंट्स, ये अर्ली स्ट्रेंथ को एक्सेलरेट करता है सी वाटर, ये भी याद रखना आप।
सी वाटर जो होता है ना आपका, ये अर्ली स्ट्रेंथ को एक्सिलरेट करता है, अर्ली स्ट्रेंथ को एक्सिलरेट करता है, राइट। लेकिन इसके अलावा जो आपका स्ट्रेंथ है इसका 28 डे जो स्ट्रेंथ होता है उसको रिड्यूस करता है, but reduces, but reduces 28 day strength by 10 से 15%, 10 टू 15%। ये भी इसकी खास बात है सी वाटर की कि अर्ली स्ट्रेंथ को तो एक्सेलरेट कर देगा, लेकिन जो 28 डे स्ट्रेंथ होती है कंक्रीट की उसको 10 से 15% कम कर देता है ये आपका सी वाटर, ठीक है। तो option number 4 is the most appropriate answer because ये कंक्रीट मिक्सिंग की बात कर रहा है, ठीक है। Option number 4 is the long term में तो एफ्लोरेसेंस हो सकता है, ऑब्वियसली बात है, लेकिन ये if sea water is used in concrete mixing की बात करें तो वहां पे वो रिएक्टिव एग्रीगेट्स के साथ रिएक्ट कर सकता है, बिकॉज सी वाटर में सॉल्ट प्रेजेंट है, एल्कलीज भी प्रेजेंट होते हैं बहुत सारे, n number things are there, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, next question, question number 48, plastic shrinkage can be reduced by, plastic shrinkage आप कैसे कम कर सकते हो, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। Anyone try to give me the answer. Plastic shrinkage आप कैसे रिड्यूस कर सकते हो, कौन बताएगा मेरे को? इजी क्वेश्चन है, अरे बताइए भैया बताइए, सिंपल है, क्या हो गया? और हर कोई जवाब दीजिए इसका। 48 का भी बिल्कुल सही। देखिए स्टूडेंट, प्लास्टिक श्रिंकेज कब होता है? जब एक्चुअल में आपका इवेपोरेशन जो हो रहा है पानी का कंक्रीट के अंदर से वो ज्यादा रेट से हो रहा है एज कंपेयर टू जो आप उसको पानी दे रहे हो क्यूरिंग के टाइम पे। अगर क्यूरिंग के टाइम पे आप कम पानी दे रहे हो, इवेपोरेशन जो है ज्यादा हो रहा है उसमें से, तो आपका प्लास्टिक श्रिंकेज आपका होता है। प्लास्टिक श्रिंकेज को कम करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, सीमेंट को अगर मैं रिप्लेस कर दूं किसी और पोजोलानिक मटेरियल से तो आपका प्लास्टिक श्रिंकेज आपका कम हो सकता है। Option number 2 is the correct answer. बहुत बढ़िया। Question number 49, the amount of water used in performing setting time test of cement is, P आपका स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी है, तो अरे बड़ा सिंपल है ये क्वेश्चन तो मैंने क्लास में ना जाने कितनी बार कराया हुआ है स्टूडेंट्स। अगर आपने मेरी यूट्यूब की क्लासेस पहले अटेंड करी हुई है तो मैंने आपको सब बता रखा है कि टेंसाइल स्ट्रेंथ के लिए इतना कंसिस्टेंसी का इस्तेमाल करते हैं, साउंडनेस के लिए इतना इस्तेमाल करते हैं, इनिशियल फाइनल सेटिंग के लिए इतना इस्तेमाल करते हैं। बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। डी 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 बिल्कुल सही स्टूडेंट, 0.85 पी, खत्म काम, 0.85 पी।
सेटिंग टाइम के लिए हम लोग 0.85 पी लेकर के चलते हैं। Option number 4 is the correct answer. बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। अगला question, question number 50, during the conversion of timber by sawing to obtain strong timber pieces the cuts should be made by. बड़ा सिंपल है, अगर आपको स्ट्रॉन्ग पीसेस चाहिए तो कट्स को किस डायरेक्शन में आप काटोगे बताइए? टेंजेंशियल डायरेक्शन में काटोगे या क्वार्टर सोइंग करोगे या रेडियल सोइंग करोगे या ऑर्डिनरी सोइंग करोगे? सोइंग मतलब काटना, आरे से काटना, लकड़ी को आरा मशीन पे काटना। बताइए। सी सी बिल्कुल सही। देखिए मान के चलिए आपका पेड़ है स्टूडेंट्स, तो पेड़ जो होता है ना, अगर आप पेड़ को ऐसे काटोगे ना, पेड़ को मतलब रेडियल डायरेक्शन अगर ऐसे काटोगे ना, तब आपको स्ट्रॉन्गेस्ट सेक्शन आपको देखने को मिलेगा। तो रेडियल सॉइंग जो होता है that is the best option, ये आपको स्ट्रॉन्गेस्ट सेक्शन आपको देगा स्टूडेंट्स। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Question number 51, hydraulic lime is obtained by. देखिए अभी फैट लाइम का क्वेश्चन हमने किया था, पहला या दूसरा क्वेश्चन था फैट लाइम का। अब ये क्या क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, हाइड्रोलिक लाइम आप कैसे ऑब्टेन करते हो, बताइए इसका आंसर क्या होगा। Simple question, anyone. Fat lime है, हाइड्रोलिक लाइम है, पुअर लाइम है, दुनिया भर के लाइम्स है हमारे पास। ये हाइड्रोलिक लाइम की बात कर रहा है। बी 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 बिल्कुल सही स्टूडेंट्स। आपका जो हाइड्रोलिक लाइम है बर्निंग ऑफ कंकर से प्रोड्यूस होता है। कभी कभी एग्जाम में ये पूछ लेता है कि हाइड्रोलिक लाइम की प्योरिटी कितनी होती है, तो हाइड्रोलिक लाइम की जो प्योरिटी है 70 टू 90%, जो प्योरिटी इसकी होती है ये 70 टू 90% इसकी प्योरिटी होती है स्टूडेंट्स। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Option number 2 is the correct answer. Next question is question number, right, question number 52। For construction of two meter, uh, 2 cubic meter of brick masonry, the number of modular bricks required. बड़ा सिंपल है देखिए स्टूडेंट्स, अगर आपको पता है कि 1 मीटर क्यूब में कितना है, वैसे 1 मीटर क्यूब आप निकाल भी सकते हो, अगर आपको ब्रिक के डायमेंशंस पता है तो आप 1 मीटर क्यूब निकाल भी सकते हो, लेकिन एग्जाम के अंदर अगर निकालने बैठोगे ना तो हो गया फिर तो काम, फिर कैलकुलेट ही करते रहोगे। तो याद रखना कि 1 मीटर क्यूब में जो आपको मॉडुलर ब्रिक्स चाहिए होती है 500 चाहिए होती है। कितनी? 1 मीटर क्यूब में कितनी चाहिए होती है आपको मॉडुलर ब्रिक्स? 500। बस ये आप याद रखना, आपके सारे आंसर आ जाएंगे। अब बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। 1000, 1000, बड़ा सिंपल, अब तो कुछ बचा ही नहीं। अगर 1 मीटर क्यूब में 500 चाहिए, 2 मीटर क्यूब में कितना होगा? 2 मीटर क्यूब में 1000 हो जाएगा, खत्म काम। 2 मीटर क्यूब में 1000 हो जाएगा। अगेन आप इसको एग्जाम में निकाल भी सकते हो, जो मॉडुलर ब्रिक का साइज है 20 इंटू टेन इंटू टेन, वहां से आप निकाल भी सकते हो, लेकिन वो फालतू का इतना टाइम क्यों वेस्ट करना अपना, है ना, तो याद ही कर लेना इसको। Option number 3 is the correct answer. आगे बढ़ते हैं।
Question number 53, for the figure find the centre to centre length of the long wall and short wall of the given RCC wall. Simple है students, right. Centre to centre distance निकालना है, मतलब इसके सेंटर से, मैं मार्कर दूसरा ले लेता हूं, इसके सेंटर से इसके सेंटर का डिस्टेंस और इसके सेंटर से इसके सेंटर का डिस्टेंस, ये निकालना है। अरे बड़ा सिंपल है, बताओ। वॉल की विड्थ आपको दी हुई है 20 सेंटीमीटर, कुछ बचा नहीं तो क्वेश्चन में, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। सी 53 का सी बड़ा सिंपल है। देखिए स्टूडेंट्स, तो देखिए जरा, ये आपका हो जाएगा लॉन्ग वॉल कितनी हो जाएगी आपके पास, सेंटर टू सेंटर की, सेंटर टू सेंटर ये आपकी हो जाएगी 6.5 में से 0.2 माइनस कर दो, बिकॉज 0.2 बाई 2 इधर का और 0.2 बाई 2 इधर का, तो कितना हो जाएगा आपका 6.3 हो जाएगा आपका मीटर। सिमिलरली जो शॉर्ट वॉल है इसका अगर आपको सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस निकालना हो तो 4.5 में से 0.2 माइनस कर दो, कितना हो जाएगा आपका 4.3 हो जाएगा आपका। तो 4.3 और 6.3 बोले तो option number 3 is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। <clears throat> Next question, question number 54, A uniformly distributed load is acting over the entire length of 8 meter long cantilever beam. मान लो कि कैंटिलीवर बीम है, इसके ऊपर आपने एक यूडीएल लगा दिया, ठीक है। If the shear force at the mid span of the cantilever beam is 12 kilonewton, what is the value of W? W की वैल्यू आपको निकालनी है, राइट। ये मान लो कि आपका W किलो न्यूटन पर मीटर है और क्वेश्चन में बोल रहा है कि जो आपका क्या बोल रहा है, shear force at the mid span, तो आपको पता है कि भाई जो shear force diagram बनती है वो कुछ इस टाइप से बनती है, ऐसे बना दो उसको, एसएफडी को ऐसे बना दो, ये आपकी एसएफडी बन रही है, shear force diagram आपकी कुछ ऐसे बन रही है, और मिड में जो shear force आपको दिया है ये 12 किलो न्यूटन आपको दिया हुआ है, मतलब 8 मीटर पे आपको 12 किलो न्यूटन आपको दिया हुआ है। तो बताइए इसकी वैल्यू क्या होगी। अरे बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, बताइए एनीवन, ट्राई कीजिए स्टूडेंट्स। 3 3 3, अरे बड़ा सिंपल है, देखिए स्टूडेंट बड़ा इजी है। Let us से इसकी वैल्यू W है, तो आपको पता है कि भाई किसी भी सेक्शन पे, एक काम करो यहां से ले लो, किसी भी सेक्शन पे अगर आपको shear force निकालना होगा तो यूडीएल के केस में यूडीएल की इंटेंसिटी और लेंथ से मल्टीप्लाई कर दो तो आपको shear force आपको मिल जाएगा, राइट। तो आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे सर ये 4 मीटर यहां से है because mid span की बात कर रहा है, तो W into four that is equal to twelve kilo newton. तो W की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आप बोलोगे सर ये हो जाएगा 3 किलो न्यूटन पर मीटर के आसपास W की वैल्यू हो जाएगी। तो बोलते option number 4 is the correct answer. Simple question, इसमें इतना क्या करना है है ना, option number 4 is the correct answer, बिल्कुल सही, option number 4 is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, Question number 55, which of the following corresponds to the shear force at a section in the conjugate beam? अरे अभी आपको बताया था कि shear force के लिए conjugate beam में ये करना होता है, बेंडिंग मोमेंट का फिर ये डिफ्लेक्शन आपको मिलता है, अभी बताया था आपको थोड़ी देर पहले। बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए, सिंपल। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको पूरी टेबल ही बताई थी कि स्लोप निकालना है तो shear force निकालो, डिफ्लेक्शन निकालना है तो बेंडिंग मोमेंट निकालो, लोड निकालना है तो एम अपॉन ई आई निकालो। बताइए 55 का आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। इजी क्वेश्चन है students, easy question, everyone whosoever is watching the lecture. 55 का ए, मेहता जी बोल रहे हैं, बहुत बढ़िया, आशीष जबरदस्त, राहुल बहुत बढ़िया, विधान दास जी बहुत बढ़िया। पढ़ा नहीं सर ये, अरे मिश्रा जी पढ़ लीजिए, अभी तो टाइम है ना एग्जाम में, अभी तो टाइम है, पढ़ लीजिए। रजा खान जी बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया student. Option number 1 is the correct answer. देखो जब भी आपको निकालना हो shear force तो थीटा निकाल दो, जब भी आपको निकालना हो बेंडिंग मोमेंट तो डिफ्लेक्शन निकाल दो एंड वाइस वर्सा। जब भी आपको निकालना हो कितना लोडिंग, तो लोडिंग में क्या हो जाएगा, एम अपॉन ई आई हो जाएगा, खत्म बात। Option number 1 is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, question number 56, the plane section remains plane, assumption in bending theory implies. हाँ, एक अजम्पशन होती है बेंडिंग थ्योरी में, plane section before bending remain plane after bending. उसका एक फायदा होता है, उसका फायदा ये होता है कि जो स्ट्रेन प्रोफाइल होती है वो लीनियर आ जाती है, बस, राइट, वही इसका आंसर होगा। उसी की मदद से तो फिर आप बहुत सारी चीजों को कैलकुलेट कर लेते हो। आपको I S 456 में बहुत हेल्प हो जाती है, आपको सॉम में बहुत हेल्प हो जाती है आपको, राइट, तो वही है उसका रीजन। बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। बिल्कुल सही, स्ट्रेन प्रोफाइल इज लीनियर, जो आपकी स्ट्रेन प्रोफाइल है ना वो बस आपकी लीनियर बन जाती है, तो बहुत हेल्प हो जाती है वहां से। Option number 1 is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, question number 57, maximum shear stress developed on the surface of a solid circular shaft under pure torsion इतना, if the shaft diameter is doubled then the maximum shear stress developed corresponding to the same torque. Simple question है, टॉर्जन फॉर्मूला लगाओ, आपके पास बेंडिंग फॉर्मूला है, उसी का मिलता जुलता एक टॉर्जन फॉर्मूला होता है, लगाओ आंसर निकालो, ट्राई कीजिए एवरीवन, ट्राई कीजिए स्टूडेंट्स, क्या इसका आंसर होगा। वैसे आप एक तरीके से और भी कर सकते हो, अगर आपको टॉर्जन फॉर्मूला नहीं पता, अगर आपको shear stress formula भी पता है तो आपको पता है जो shear stress होता है 16 times of torsion divide by pi d cube होता है, ये भी आप कर सकते हो, यहां से भी आप निकाल सकते हो, because बाकी सब चीज तो कांस्टेंट दी हुई है उसने, राइट। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, if the shaft diameter is doubled, अगर शाफ्ट का डायमीटर डबल हो जाए तो मैक्सिमम shear stress जो होगा corresponding to the same torque, torque भी सेम है आपका, तो shear stress is inversely proportional to d cube, आप ये मान के चल सकते हो। तो बताइए अब इसका आंसर क्या होगा, अब तो आंसर आ ही जाएगा आपका, बताइए।
तो आप यहाँ पे लिखोगे कि tau one upon tau two जो होगा that is equal to D two upon D one का होल क्यूब हो जाएगा, ठीक है। तो क्या लिखोगे आप यहाँ पे, पहले आपको दिया हुआ है three twenty upon tau two that is equal to, ये आपका हो जाएगा, डबल करोगे तो टू डी हो जाएगा अपॉन डी का होल क्यूब हो जाएगा, डी से डी कैंसिल हो गया, दो दूनी चार दूनी आठ, तो कितना हो जाएगा स्टूडेंट्स आपका, सो टाउ आपका हो जाएगा three twenty divide by eight, आठ चौक बत्तीस चालीस, तो option number three is the correct answer. खत्म काम, आगे बढ़ते हैं, बहुत बढ़िया। जिसका भी ऑप्शन नंबर सी आया that is the correct answer. Forty mega pascal is the most appropriate answer. जबरदस्त, बहुत बढ़िया। जो भी इस लेक्चर को देख रहा है स्टूडेंट्स, अगर आपको वन परसेंट भी समझ में आ रहा है ना, लाइक कर दीजिए, आपका रिस्पॉन्स बहुत मैटर करता है। आगे बढ़ते हैं, question number 58, a rectangular RCC beam having a width of 200 mm and effective depth of 280 mm was cast with Fe415 steel. Minimum area of tension reinforcement, अरे सिंपल है, IS 456 में मिनिमम एरिया ऑफ रीइंफोर्समेंट का आपको फॉर्मूला दिया हुआ है। अगर आपको वो फॉर्मूला याद है तो आप इसको सॉल्व कर सकते हो, फॉर्मूला याद नहीं है तो आप इसको सॉल्व नहीं कर सकते स्टूडेंट्स। फॉर्मूला क्या है आपका, AST upon BD, AST upon BD is equal to 0.85 upon FY। अगर आपको फॉर्मूला याद है तो सॉल्व कर सकते हो, फॉर्मूला याद नहीं है तो सॉल्व नहीं कर पाओगे, एज सिंपल एज that. बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्राई कीजिए। Hello sir, how are you? मैं बहुत बड़े संजीव जी, इसका आंसर दीजिए आप, हालचाल तो चलता रहेगा, इसका आंसर दीजिए। राहुल बोल रहे हैं 58 का ए है, देखिए सॉल्व कर लेते हैं जरा इसको, सिंपल है आपका। तो एरिया ऑफ स्टील जो होगा that is equal to 0.85, अब बीडी कितना हो जाएगा, विड्थ आपको दिया हुआ 200 mm, राइट, इफेक्टिव डेप्थ आपको 280 mm दिया है आपको, डिवाइडेड बाय एफ वाई कितना है 415। अब देखिए इस क्वेश्चन को दो तरीके से सॉल्व कर सकते हो, या तो थोड़ी सी कैलकुलेशन वगैरह करो आप, राइट, या फिर आपने क्वेश्चन पहले से सॉल्व किया होगा। जिसने क्वेश्चन पहले से सॉल्व किया है उसको पता है कि इसका आंसर 115 mm स्क्वायर होगा, बिकॉज ये क्वेश्चन जो है कई बार एई और जेई एग्जाम में without even changing the values पूछा गया है, ठीक है। वैसे चाहो तो आप सॉल्व भी कर सकते हो, पांच अठे चालीस हो गया, पांच तिया पंद्रह हो गया आपका, राइट, आपका पांच तिया पंद्रह हो गया आपका, इस तरह से आप सॉल्व कर सकते हो, अप्रोक्सीमेटली आंसर निकाल लीजिए आप इसका, लेकिन option number one is the correct answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, question number 59, shear reinforcement in RCC is provided to resist what? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, शियर रीइंफोर्समेंट आप क्यों प्रोवाइड करते हो आरसीसी के अंदर? Who will give me the answer? I hope कि आपको मजा आ रहा होगा क्वेश्चन सॉल्व करने में, ठीक है ना, ऐसा नहीं कि बस जाने दो गड्डी, आई होप कि आपको मजा आ रहा होगा सॉल्व करने में। बताइए एवरीवन, बहुत बढ़िया, इसका बताइए इसका आंसर क्या होगा? शियर रीइंफोर्समेंट हम लोग क्यों प्रोवाइड करते हैं आरसीसी बीम्स के अंदर, बताइए एनीवन, एनीवन? 115, बहुत बढ़िया। इसका बताइए 59 का बी, डायगोनल कंप्रेशन, डायगोनल कंप्रेशन है डायगोनल टेंशन, जरा बताइए राहुल पटेल जी। बिल्कुल सही, diagonal tension not compression, diagonal tension को रेजिस्ट करने के लिए, बिकॉज जो डायगोनल टेंशन क्रैक्स जो आपके आते हैं वो इस टाइप से आते हैं, आपके नीचे से आते हैं, नीचे टेंशन होता है, तो डायगोनल टेंशन को रेजिस्ट करने के लिए हम लोग प्रोवाइड करते हैं शियर रीइंफोर्समेंट। बहुत बढ़िया, option number one is the correct answer. अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, the one way simply supported slab for a room of plan Nine metre into four metre, एक डायमेंशन ज्यादा है एक कम है, और जब भी कम और ज्यादा डायमेंशन होती है, जब भी आपके पास अलग अलग डायमेंशन होती है तो क्या करना है आपको पता है, W L square by eight में कम डायमेंशन वाला, right. Carries the ultimate working load of nine kilonewton per metre, the design moment for the slab should be what. बताइए इसका आंसर क्या होगा, इजी क्वेश्चन है। अब यहां पे देखिए स्टूडेंट्स, आप 1.5 से मल्टीप्लाई मत करना, जब भी क्वेश्चन में आपसे इस टाइप से पूछे ना कि डिजाइन मोमेंट वगैरह निकालो तो 1.5 से मल्टीप्लाई मत करना, नॉर्मल वाला लेकर के चलना। तो आपको पता है कि जो मोमेंट जो होती है that is equal to W L X square divide by eight होती है स्लैब के अंदर। एल एक्स कौन सा, छोटा वाला डायमेंशन, तो डब्ल्यू आपको 9 दिया है, एल एक्स आपको 4 दिया है, आपको छोटा वाला डायमेंशन स्क्वायर डिवाइडेड बाय 8, तो चार चौक सोलह, चार दूनी सोलह, नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह किलो न्यूटन मीटर। इसमें कुछ बच्चे इसका आंसर 4 भी लगा देते हैं। 4 क्यों लगाएंगे? बिकॉज आपने पढ़ा होगा इसको 1.5 से भी मल्टीप्लाई करते हैं, वो तब करना जब आपको मेंस में करना है, प्री वगैरह में मत करना। प्री वगैरह में W L square by eight, mains में आपको डिजाइन फैक्टर वहां पे दिया होगा 1.5 लेना है कि 1.6 लेना है, 1.5 से मल्टीप्लाई करोगे तब इसका 27 आ जाएगा। लेकिन इसका आंसर प्री एग्जाम में 1.5 से मल्टीप्लाई मत करना, बिकॉज वो जो 1.5 वाला जो फैक्टर है वो चेंज होता रहता है, राइट। मैक्सिमम बुक्स में 1.5 लिखा है, कहीं कहीं 1.8 भी लेता है, वो डिपेंड करता है कि किस मोमेंट के लिए आप उसको डिजाइन करते हो, ठीक है। तो इसका आंसर 4 मत लगा देना, इसका आंसर 2 ही होगा। Option number 2 is the correct answer students, ठीक है। आई होप ये आपको समझ में आया होगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। 1.5 से मल्टीप्लाई मत कर देना, मैक्सिमम बच्चे कर देते हैं इसको, ज्यादा दिमाग लगा देते हैं, वो मत करना, ठीक है। तो ये थे आज के कुछ क्वेश्चंस, आई होप आपको समझ में आए होंगे। मान के चलिए कि हर एक क्वेश्चन जो है एक नंबर का था, हर एक क्वेश्चन एक नंबर का था, और जो नेगेटिव मार्किंग थी वो थी 1/4 नेगेटिव मार्किंग थी आपकी एग्जाम एग्जाम्पल के तौर पे। अगर आपके 60 में से, बिकॉज 60 क्वेश्चन मैंने कराए हैं तो 60 नंबर हो गया, अगर आपके 60 में से मोर देन इक्वल टू 52 मार्क्स आ रहे हैं, इसका मतलब आपकी जो रिपोर्ट है वो ओके रिपोर्ट है। अगर आपके लेस देन 52 आ रहे हैं, 51, 45 आ रहे हैं, तो आपको जो है बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट है स्टूडेंट्स, राइट। और जैसे जैसे मैं आपको ज्यादा मॉक टेस्ट सॉल्व कराऊंगा ये स्कोर बढ़ना चाहिए, 53, 54, 55, 56 ठीक है, राइट। आजकल कंपटीशन बहुत ज्यादा हो गया, so that is more than sufficient. So I hope आपको यहां तक अच्छा लगा होगा स्टूडेंट्स, आपको समझ में आया होगा। So thank you everyone, have a nice day, bye bye, take care. जिसने लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए स्टूडेंट्स। मिलेंगे कल के लेक्चर में, कल कुछ और डिस्कस करेंगे, ठीक है। Bye, take care, good night, good night everyone, ठीक है। वो तो कल ही मिलेंगे। स्मॉल वाला क्यों लिया, एक बार जाके पढ़िए मिश्रा जी, स्मॉल वाला लेके चलते हैं। जब भी हमारे पास स्लैब्स होती है ना, we always take the smaller dimension, ठीक। आप जाके पढ़िए, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। Bye bye, take care student, ध्यान रखिए आप लोगों का, बाय, टेक केयर।